Hello everyone, welcome to our JEE पे जीत सीरीज। मैं हूं सोनाली from LearnoHub, a free learning platform जहां आप पढ़ सकते हो math, Physics, Chemistry and Biology और उसके साथ ही साथ जेईई पे जीत सीरीज, वो भी एब्सोल्युटली फ्री एट LearnoHub.com। तो चलो बच्चों हो जाओ तैयार, आज हम करने वाले हैं जेईई सीरीज के अंदर Maths और इसमें करेंगे सेट्स का one step ahead, that means previous year के सारे क्वेश्चन पेपर। तो I am sure आपने इसका कॉन्सेप्ट एड ऑन और साथ ही साथ मस्ट प्रैक्टिस क्वेश्चन दोनों ही वीडियो अच्छे से देखा होगा और सारे क्वेश्चंस को, सारे कॉन्सेप्ट को एकदम अच्छे से समझ के सॉल्व किए होंगे। तो I am sure उन्हीं कॉन्सेप्ट को यूज़ करते हुए आज हम देखेंगे कि कैसे सारे साल के जितने भी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर्स हैं उसमें से लिए गए सारे सेट्स के क्वेश्चन यहाँ पे इंक्लूडेड है, उसको करना है आपको सॉल्व खुद से। ओके, तो बिना टाइम वेस्ट किए get ready with your pen and paper so that we can start together. तो चलो बच्चों देख सकते हो आप, ये है अपना प्रॉब्लम नंबर वन ऑफ अपने पीवाईक्यू का। तो यहाँ आप देख सकते हो सेट्स के अंदर जितने भी क्वेश्चंस हैं सारे इंक्लूडेड हैं आपके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर से, जो कि जेईई मेंस या एडवांस में आया हुआ है। ठीक है, तो देख सकते हो एमसीक्यूज वन का मतलब यहाँ है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन और यहाँ पे सिर्फ एक ही ऑप्शन जो है वो है करेक्ट। डन। और ये देख सकते हो कब आया हुआ है, 2022 के जेईई मेन में आया हुआ है 28 जुलाई सेकेंड शिफ्ट में। ओके, तो जल्दी से क्वेश्चन को देखो, समझो और स्टार्ट कर दो सॉल्व करना। क्या है यहाँ, s is equal to x belong to minus six comma three, समझ ही गए होगे मतलब that means ये बता रहा है कि ये इस इंटरवल में बिलोंग करता है, माइनस ये है कर्ली ब्रैकेट के अंदर माइनस टू कॉमा टू। इसका क्या मतलब हुआ, इसका मतलब है कि सिर्फ ये दो element, do you remember the thing, देख सकते हो पास ही पास में दोनों ही ब्रैकेट्स यूज किए गए हैं, दोनों का ही जो मीनिंग है वो टोटली डिफरेंट है, करेक्ट। तो यहाँ पे इस इंटरवल में से दो एलिमेंट्स हमने माइनस कर लिए हैं। ओके, अच्छा, तो that means x की वैल्यू हमें समझ में आ गई है कि इनमें से ही लाई करनी चाहिए, सच that उसके साथ एक और कंडीशन है, ये इनइक्वालिटी अपनी फुलफिल होनी चाहिए। That means mod of x plus three minus one upon mod x minus two should be greater than equal to zero. That means यहाँ पे x हम सारे रियल नंबर ले सकते हैं जो कि इन दोनों ही कंडीशन, कंडीशन को सेटिस्फाई करे। क्लियर, डन। चलो अब t की वैल्यू क्या है, x belong to z, सबको पता ही है, yes it is integer, positive negative दोनों ही हो सकता है including zero. Okay, now x square such that कैसा होना चाहिए, ये वाली इनइक्वालिटी अपनी फुलफिल होनी चाहिए। That means x square minus seven mod x plus nine should be less than equal to zero. Done. चलो इन दोनों को अगर हमने यहाँ पे लिख लिया, उसके बाद क्या करना है, then the number of elements in S intersection T is, तो बेसिकली हमें S intersection T निकालना है और फिर उसमें कितने नंबर ऑफ एलिमेंट्स आ रहे हैं वो लिख देने हैं। ओके, गेट the idea. तो चलो अब सबसे पहले एस को सॉल्व करते हैं, करेक्ट। तो एस को सॉल्व करने के लिए आपको अगर याद होगा तो मैंने जब बेसिक मैथ्स के वीडियोस में बताया था चैप्टर इनइक्वालिटी वाला, तो उसमें इस तरह के काफ़ी क्वेश्चन सॉल्व किए हुए हैं, करेक्ट। तो वहीं से सारे कॉन्सेप्ट, अगर आपको लग रहा है कि आपको उसकी बेसिक नहीं आती है तो refer to that video, okay. तो चलो यहाँ पे देखो कि अब इस इनइक्वालिटी को हम सॉल्व कैसे करेंगे। तो यहाँ क्या है, सबसे पहले इसको अभी रहने देते हैं एज इट इज़, पहले इसे सॉल्व करते हैं। अब ये किस तरह का फॉर्म है, पी अपॉन क्यू का फॉर्म है ना। तो पी अपॉन क्यू में हमें दिख रहा है कि यहाँ पे जो वैल्यूज़ है वो मॉड के अंदर x प्लस थ्री है, बट यहाँ पे मॉड x है। तो तभी हम जो वो शॉर्टकट लगाते थे डायरेक्ट वाला, वो यहाँ एग्जैक्ट नहीं लगा सकते, ओके। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे केसेस लेके सॉल्व करेंगे। अब p by Q है तो हम यहाँ क्या कर सकते हैं, हमें पता है कि p by Q अगर greater than equal to zero है, इसका मतलब p as well as q दो कंडीशन बनेंगे। तो पहले कंडीशन में p and q both should be greater than zero, that means positive, right. और दूसरा जो केस बनेगा उसमें क्या है, दोनों ही अपने नेगेटिव होना चाहिए, तभी तो नेगेटिव नेगेटिव पॉजिटिव हो जाएगा। Got the idea. Otherwise कोई भी अगर एक पॉजिटिव दूसरा नेगेटिव या दूसरा पॉजिटिव पहला नेगेटिव ऐसा कुछ हो जाए तो क्या हो जाएगा, ये यहाँ पे अपना कंडीशन जो है वो फुलफिल नहीं होगा। क्लियर। चलो तो फिर अब हम क्या कर सकते हैं, केस वन ले सकते हैं सबसे पहले। डन। अब केस वन के अंदर क्या होगा, दैट मीन्स पी, इसका मतलब mod of x plus three minus one should be greater than equal to zero and उसके साथ ही साथ डिनोमिनेटर भी हम अपना क्या होना चाहिए, greater than equal to zero. But tell me कि क्या ग्रेटर देन इक्वल टू लिखना सही है? बिल्कुल नहीं। वाई? बिकॉज डिनोमिनेटर में अगर इक्वल टू जीरो हो गया तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा अपना जीरो, जो कि पॉसिबल है ही नहीं। तो हम क्या लिखेंगे, सिर्फ ग्रेटर लिखेंगे। और ऐसे भी आप देख सकते हो कि यहाँ पे ऑलरेडी माइनस टू एंड टू इसी वजह से तो हटा लिया गया था इस इंटरवल में से। क्लियर, अंडरस्टूड। चलो अब इसे हमें सॉल्व करना है। अब इस इनइक्वालिटी को मैं डायरेक्टली सॉल्व करने वाली हूँ यूजिंग दोज कॉन्सेप्ट, ओके। देखो कैसे सॉल्व होगा। X belongs to, if I will write here तो क्या हो जाएगा, ग्रेटर देन इक्वल टू है तो माइनस इन्फिनिटी से स्टार्ट करेंगे और टिल कहाँ तक जाएंगे, माइनस फोर तक, विथ यहाँ पे close bracket because equal sign भी है। यूनियन क्लोज ब्रैकेट क्या लिख सकते हैं, उधर जाएगा तो minus two and here it is infinity. देखा वो कॉन्सेप्ट समझने से कितने जल्दी हमारा ये आंसर आ जाता है, करेक्ट। किसी भी बच्चों को अगर कंफ्यूजन है तो रेफर कर लेना वो वाला कॉन्सेप्ट। पर थोड़ा सा मैं यहाँ पे बता दूं कि जब भी अपने पास x माइनस ए वाला कॉन्सेप्ट आता था, greater than equal to r अगर हम लिखते थे तो क्या मतलब होता था, इसका मतलब है जैसे ही ग्रेटर देन वाली बात आती है तो हम क्या करते थे, नंबर लाइन में भी दिखाया था कि दोनों ही इंटरवल के हम बाहर की तरफ चले जाते हैं।
ओके, ए है ना, जैसे यहाँ पे आर अगर है that means हम एक बार माइनस आर प्लस आर इस तरह से लेते हैं तो दोनों के बाहर वाला इंटरवल लेते हैं, और जब लेस वाला टर्म आता है बीच में इनइक्वालिटी की जगह तो हम क्या लिखते हैं, उसके बीच का टर्म, बीच का इंटरवल लिया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाता है, इस फॉर्मूले से हम आराम से लिख सकते हैं x belongs to S greater than है, that means less वाला भी लेंगे तो यहाँ होता था माइनस इन्फिनिटी से कहाँ तक, ए माइनस आर हो जाता है यूनियन। अब यहाँ क्या है, इक्वल साइन था तो हमने क्या लगा दिया यहाँ पे क्लोज ब्रैकेट। सिमिलरली यहाँ लिख देते थे a plus r then infinity. Okay, अब यहाँ देखो x minus ए की जगह था x plus ए, तो इसलिए हमने क्या किया, a को कंसिडर कर लिया माइनस ए, राइट, तभी तो उस फॉर्मूले पे बैठ जाएगा। तो माइनस ए करोगे तो यही होगा ना, माइनस थ्री माइनस, और ये जा, ये जो माइनस वन इधर है इसको ऑफकोर्स उधर लेके जाना होगा, है ना। तो सेम कॉन्सेप्ट पे बेस करके माइनस थ्री एंड then वहाँ पे अगर कर दो माइनस वन हो जाएगा तो माइनस फोर हो रहा है इधर, और यहाँ पे भी ए प्लस आर की जगह पे क्या हो जाएगा, minus three plus one that is minus two. Done, clear था ना, सिंपल सा। तो चलो यहाँ से हमने ये निकाल लिया। अब इसको जब सॉल्व करोगे तो क्या हो जाएगा, ऑफकोर्स ये भी ग्रेटर देन साइन है तो हम माइनस इन्फिनिटी से दोनों जगह एक बार माइनस टू कर दो, यूनियन टू टू इन्फिनिटी, डन, है ना। अब इन दोनों का हमें क्या लेना पड़ेगा, एज you can see कि एंड है तो हम क्या करेंगे, इंटरसेक्शन लेंगे, राइट। और आपको मैंने ये भी बताया था कि जब इंटरवल्स का इंटरसेक्शन लेना है उस वाले चैप्टर में ध्यान रखना, जिनको भी कंफ्यूजन लग रहा है एक बार वो चैप्टर ज़रूर से देखो, because कितने भी जेई और मेंस के और एडवांस के जो भी आपके कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के क्वेश्चन है ना, वो अपने बेसिक के बिना आप आराम से और जल्दी जल्दी नहीं कर सकते हो। कर तो पाओगे but it will be too lengthy. तो उस टाइम को हमें कम करने के लिए ही वो सारे बेसिक्स का हेल्प लेना होता है, ठीक है। तो उनको अच्छे से देख लेना और क्लियर कर लेना। तो चलो अब हम क्या करें, इन दोनों के इंटरवल का हमें लेना है इंटरसेक्शन। तो जो भी जब हम लेस वाले की तरफ चलते हैं तो जो भी अपना मिनिमम वैल्यू होता है उसे पकड़ते हैं। तो क्या हो जाएगा, माइनस इन्फिनिटी दोनों में ही है, और यहाँ देखो माइनस फोर है मिनिमम, तो I will take minus four, done. अब माइनस फोर में हमें कौन सी ब्रैकेट लगानी होगी, जो यहाँ पे ऑलरेडी है, because हम इंटरसेक्शन ले रहे हैं, तो ले लिया यहाँ पे क्लोज एंड then union. अब इन दोनों में जब हम बाहर की तरफ चल रहे हैं, ग्रेटर वाले जगह पे चल रहे हैं, तो क्या करना है, जो दोनों में से बड़ा है, करेक्ट, समझ रहे हो कॉन्सेप्ट, नंबर लाइन पे एकदम सोच लो, बना के देख लो अगर थोड़ी भी कंफ्यूजन लग रही है तो। यहाँ पे क्या है बड़ा टू, और उसके साथ कौन सा ब्रैकेट है ओपन, तो टू टू इन्फिनिटी हम लिख देते हैं, क्लियर। तो ये हमने वैल्यू लिख दी एक्स की जब केस वन लिया था हमने, डन। अब लेते हैं केस टू। केस टू क्या है यहाँ, केस टू बोल रहा है कि जब दोनों ही नेगेटिव होगा, इसका मतलब x plus three Minus one should be less than equal to zero, है ना। और उसके साथ ही साथ डिनोमिनेटर जो है मॉड एक्स माइनस टू क्या होना चाहिए, less than zero only, not equal, correct, right. अब देखो इसको सॉल्व कर लो, तो यहाँ से क्या आ जाएगा, x हम बिलोंग कर सकते हैं, देखो सेम कॉन्सेप्ट, लेस देन है तो हम क्या लिखेंगे यहाँ पे, एस की इक्वल साइन है तो क्लोज ब्रैकेट होगा, कहाँ से कहाँ तक, minus four comma minus two. देख लो जो भी बाउंड्रीज वैल्यूज तो इसी को हमने ले लिया, उसके बीच का interval, because less than equal to आ गई है बात यहाँ, डन। एंड यहाँ से क्या समझ में आया, x बिलोंग टू हम बोल सकते हैं माइनस टू से लेके टू के बीच में with open interval both the side, done. अब इन दोनों के बीच का बता दो मुझे कि क्या है कॉमन, क्या है intersection due to this and sign, tell me. Minus four से माइनस टू, और ये तो बोल रहा है माइनस टू के बाद उस भी माइनस टू को छोड़ता हुआ, दैट मीन्स कुछ भी इंटरसेक्शन नहीं है, इजंट इट। दैट मीन्स इस केस में x बिलोंग्स टू फाइव है, तो दैट मीन्स यहाँ जब कॉमन है ही नहीं, दैट मीन्स ये केस पॉसिबल ही नहीं है, तो हम सिर्फ इस वाले केस को लेके आगे बढ़ सकते हैं, राइट right? तो इसका मतलब अगर मैं अब लिखना चाहूँ अपने s की वैल्यू तो क्या लिख सकती हूँ, s equals to I can write easily x belongs to from here minus infinity to minus four with a close bracket union open के साथ टू टू इन्फिनिटी, है ना, डन। इतनी बातें होंगी यहाँ पे। तो अब चलो ये लिख लिया हमने, अब S की बात खत्म हो गई है। अब हम क्या करेंगे, अब T पे चलेंगे। तो अब क्या T लिखने की ज़रूरत है, हमें चाहिए क्या, बेसिकली हमें चाहिए S इंटरसेक्शन T। तो हम डायरेक्ट क्यों ना S इंटरसेक्शन T लिख लें, वाई? बिकॉज देखो अगर जो मैंने S की यहाँ वैल्यू लिखी है, अगर इसमें मैं थोड़ा चेंज करना चाहूँ तो कोई बात नहीं होगी। यहाँ देख लो ये जो वैल्यू है इस वैल्यू में मैं क्या फिल करूंगी अभी, सो that ये और भी रिड्यूस होने वाला है इंटरवल। यू कैन सी कि x बिलोंग कर रहा है माइनस सिक्स से थ्री के बीच में with a close bracket minus minus two comma two, और यहाँ हमने माइनस इन्फिनिटी वाला फॉर्म लिखा हुआ है और यहाँ पे प्लस इन्फिनिटी वाला। दैट मीन्स ये इंटरवल अपना सिमटने वाला है, छोटा होने वाला है। तो क्या हो जाएगा, यहाँ माइनस इन्फिनिटी था, यहाँ माइनस सिक्स है। Of course we will take minus six with the same close interval because हम इन दोनों का ले रहे हैं इंटरसेक्शन, करेक्ट। और यहाँ क्या हो जाएगा, माइनस फोर तो ऑलरेडी था क्लोज ब्रैकेट के साथ, डन। यूनियन, अब देखो टू पे ऑलरेडी ये ओपन है, इसे ओपन ही रहने देंगे, और ये कहाँ तक जाएगा, थ्री तक with the close bracket. Now just check as के टी में क्या है, सिर्फ इंटीजर वाली वैल्यू लेनी है, तो यहाँ से अपने पास कुल मिला के कितने इंटीजर हैं देख सकते हो, थ्री है एक, minus four, minus five and minus six, that means only four numbers पे हमें चेक कर लेना है, that will be more easy, isn't it. तो चलो हम चेक करते हैं। Therefore directly we can write S intersection T.
कैसे? That means in में से, इन चारों इंटीजर में से हम सारी वैल्यू चेक कर लेंगे जो कि इस इनइक्वालिटी को अपनी फुलफिल करेगी, कंडीशन को सेटिस्फाई करेगी। डन। तो चलो पहले देख लेते हैं माइनस सिक्स को। माइनस सिक्स का स्क्वायर कितना हो जाता है? थर्टी सिक्स, माइनस यहाँ प्लस यहाँ पे नाइन है, थर्टी सिक्स प्लस नाइन कितना हो जाता है अपना, ये हो जाएगा फोर्टी फाइव। माइनस कितना होगा यहाँ, माइनस सिक्स से अगर, अगर सिक्स करेंगे मल्टीप्लाई तो फोर्टी टू। ऑफ कोर्स कौन सा बड़ा हो रहा है, that means positive value आ रही है, बट यहाँ कंडीशन क्या बोल रहा है, नेगेटिव होनी चाहिए, करेक्ट। तो इसका मतलब माइनस सिक्स यहाँ फुलफिल नहीं कर रहा है इस कंडीशन को। अब पुट करके देखते हैं माइनस फाइव, तो माइनस फाइव का स्क्वायर कितना हो गया, ट्वेंटी फाइव प्लस नाइन हो गया अपना थर्टी फोर, और माइनस यहाँ कितना हो जाएगा, फाइव करेंगे तो थर्टी फाइव। ओके, माइनस वन आ रहा है, that mean this is negative, so minus five we can write here. Okay, अब चेक करो माइनस फोर, माइनस फोर का square sixteen plus nine twenty five हो जाता है, और ये हो जाता है माइनस ट्वेंटी एट हो रहा है, ये भी नेगेटिव आ रहा है, that means minus four is also here. Then three check करते हैं यहाँ से, because to क्या है, ओपन इंटरवल के साथ, that means to included नहीं है, तो थ्री चेक करना होगा। थ्री का स्क्वायर नाइन प्लस नाइन एटीन हो गया, और यहाँ minus twenty one, again it is negative, right the whole thing. तो हम क्या लिख सकते हैं, थ्री इज ऑल्सो हियर, और तो कोई है ही नहीं अपने पास इंटीग्रल वैल्यूज। तो हमारे पास क्या आ गई है वैल्यू एस इंटरसेक्शन टी की, minus five, minus four and three. इसका मतलब द नंबर ऑफ एलिमेंट जो यहाँ पे पूछा गया था in S intersection T is how many, correct, it is three only. So therefore अपना जो आंसर है the option D is your correct answer, right. Understood था ना, बहुत ही अच्छा सा और मजेदार सा क्वेश्चन। तो देख सकते हो ऐसे क्वेश्चन आप सॉल्व करने लग गए तो फिर आराम से आपके पूरे मार्क्स आ सकते हैं। ओके, तो चलो चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। और ये देख सकते हो ये है अपना प्रॉब्लम नंबर टू, ये भी है अपना एमसीक्यूज वन, that means एक ही ऑप्शन जो है इनमें से वो है करेक्ट। ये देख सकते हो आया हुआ है जेईई मेंस में, कब, 2022 के 25 जून सेकंड शिफ्ट में, करेक्ट। तो चलो इसको भी सॉल्व करते हैं, देख के समझ ही सकते हो जो बात मैंने बोली थी पिछले क्वेश्चन में कि बेसिक्स बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे भी इनइक्वालिटी और इंटरवल्स वाले फॉर्म आ गए हैं, राइट। तो इसलिए वो जानना एक्चुअली बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए, राइट। तो चलो देखते हैं अब इसको। लेट ए इक्वल्स टू, अब यहाँ देखो ए इक्वल्स टू कैसा सेट है, x belongs to R, that means सारे रियल नंबर्स, कैसा, सच that ये कंडीशन होनी चाहिए सेटिस्फाई, that means inequality को सॉल्व करना होगा, mod of x plus one less than two, done. And b की वैल्यू भी सेम है, बिलोंग करता है रियल नंबर को, और साथ ही साथ ये इनइक्वालिटी होनी चाहिए सेटिस्फाई, डन। उसके बाद then which one of the following statement is not true, ध्यान देना not true बोला गया है ना कि ट्रू। तो हमें सबसे पहले क्या करना होगा, ए एंड बी की वैल्यू निकाल लेनी होगी। तो चलो निकालते हैं। यहाँ पे ए को सॉल्व करने के लिए हमें क्या करना है, सबसे पहले ये जो इनइक्वालिटी है उसे करेंगे सॉल्व। अब आप सबको पता ही है शॉर्टकट क्या करना होता था, डायरेक्टली वी कैन राइट वही वाला ए माइनस आर और ए प्लस आर वाला फंडा लगा लो। ओके, लेस देन है इसका मतलब दोनों के बीच का इंटरवल लेंगे, है ना। और ए यहाँ पे क्या है, माइनस वन, तो माइनस वन माइनस टू कितना हो जाता है, minus three with open interval, and then minus one plus two कितना होता है, वन, राइट। हो गया आंसर, डन।
इतना ही करना था। तो x belongs to minus three comma one हो गया है, तो ये वैल्यू किसकी है, नथिंग बट ए की, है ना। तो हमने यहाँ से ए की वैल्यू लिख डाली ऑलरेडी। अब यहाँ से देखते हैं बी की बात। तो बी को जब सॉल्व करेंगे तो कौन सी इनइक्वालिटी है, mod of x minus one greater than equal to two. यहाँ पे भी आपको पता है कैसे सॉल्व करना है, डायरेक्ट शॉर्टकट लगा लो। क्या करना होगा, यहाँ पे ए क्या है, सिर्फ वन, माइनस वन नहीं है, बिकॉज एक्स माइनस ए का फॉर्म जो था स्टैंडर्ड फॉर्म था और वही है यहाँ, करेक्ट। तो हम क्या करेंगे, x greater than equal to है तो स्टार्ट कहाँ से होगा, माइनस इन्फिनिटी से, ओपन इंटरवल के साथ। और यहाँ पे क्लोज इंटरवल आएगा, उसके अंदर क्या भरेंगे हम, a minus r, that means one minus two कितना होता है, correct, minus one with a close bracket union. अब क्या करेंगे, one plus two, a plus r होता था ना, तो क्या करेंगे three with the close bracket and यहाँ infinity with the open bracket, और यही हो गई वैल्यू आपके बी की। तो हमने ए एंड बी दोनों ही लिख दिया है, ओके। अब बेटर है जब आप देख सकते हो a minus b, b minus a, that mean सारे ही रिलेशन चेक करने हैं, तो इस केस में सबसे बेटर तरीका है कि नंबर लाइन ड्रॉ कर लो, ठीक है। चलो नंबर लाइन ड्रॉ कर लिया। अब क्या क्या वैल्यूज हैं, माइनस थ्री है एक, यहाँ से माइनस वन दिख रहा है तो माइनस थ्री ले लिया, माइनस वन ले लिया, फिर क्या है वन है अपने पास, और फिर क्या है थ्री है। चलो इन सबको रिप्रेजेंट करना था, कर लिया। अब ए में क्या क्या वैल्यू है, माइनस थ्री से वन दोनों ही ओपन इंटरवल, तो माइनस थ्री पे ओपन और फिर one minus not one mine one पे है, वन पे ओपन, इनके बीच की सारी वैल्यू, ठीक है। तो this is your A, fine. अब बी की वैल्यू क्या है, यहाँ पे है माइनस इन्फिनिटी से minus one, that means minus one पे क्लोज ब्रैकेट है, so we can write the dot over here और इस साइड चलेगा, डन। फिर वहां पे कहाँ है, थ्री से स्टार्ट कर रहा है तो डॉट दे दिया डार्क वाला और इस साइड जा रहा है, है ना। ये बातें हमने कर ली यहाँ पे। अब हमें चाहिए क्या, रिजल्ट चाहिए। तो अब देखो सबसे पहला ऑप्शन क्या बोल रहा है, ए माइनस बी निकालना है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे ए माइनस बी निकालेंगे। बता दो मुझे वैल्यू क्या होगी ए माइनस बी की। ए में से बी को माइनस, तो इससे तो कोई मतलब ही नहीं है भाई, बस इसको माइनस कर देंगे। इसको जैसे ही देख सकते हो डॉट है, तो जैसे ही इसको माइनस करा हमने तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये ओपन दे देगा, करेक्ट। पॉइंट को हटाएंगे तो ओपन बन जाएगा। कहाँ पे, माइनस वन, तो माइनस वन पे कहाँ तक, वन पे भी ओपन है, करेक्ट। तो ये वैल्यू आनी चाहिए। और यहाँ बोला है हाँ भाई नॉट ट्रू, तो ये ट्रू है, ऐसा नहीं कि देखा सॉल्व किया और टिक कर दिए जल्दी जल्दी में और फिर आपके हो गए पूरे नेगेटिव मार्क। याद है ना, नेगेटिव मार्किंग भी होती है, राइट। तो क्या करना है, एकदम ध्यान से क्वेश्चन को पढ़ना है, इसलिए मैंने यहाँ मार्क भी किया है कि which of the following statement is not true. तभी ए में देखो एकदम ट्रू स्टेटमेंट दे दिया है, बच्चे मैक्सिमम मिस्टेक कर देते हैं। डन, राइट।
तो ये तो ट्रू है बट हमें नॉट ट्रू चाहिए, तो ये वाला ऑप्शन नहीं क्लिक होगा। चलते हैं अब बी माइनस ए पे। तो अब बी माइनस ए अगर हम निकालें तो मुझे बताओ क्या होगा, इस बी में से ए को माइनस करना है, डन, ठीक है। चलो तो बी में से हमने ए माइनस किया तो ये माइनस इन्फिनिटी से चल रहा था, उसको तो कोई नहीं रोक सकता। अब यहाँ पे देखो ये वाली वैल्यू जो है, इतनी सी वैल्यू हमारे यहाँ एलिमिनेट होने वाली है, तो ये एज की ओपन है, that means हम बात यहाँ पे करेंगे, करेक्ट। तो ये ओपन यहाँ पे अगर हमने एलिमिनेट किया that means minus three जो पॉइंट है वो क्या होगा, इंक्लूड हो जाएगा, isn't it? Got the idea? That means minus three से जस्ट बाद की वैल्यू इसमें से डिलीट की जा रही है, तो हम क्या करेंगे, माइनस थ्री तक आराम से हम क्लोज ब्रैकेट ले सकते हैं, राइट। तो ये तो इधर की बात हो गई। यूनियन, अब ये एज इट इज ऐसा लिख सकते हैं बिकॉज ए की वैल्यू बस वन तक ही लाई कर रही थी विद द ओपन इंटरवल, तो हम थ्री कॉमा इन्फिनिटी लिख देंगे, है ना। अब देखो बी माइनस ए में, अब देखो यहाँ बी माइनस ए में हमने कुछ इस तरह की वैल्यू लिखी, बट यहाँ आर के माइनस के फॉर्म में है। तो क्या बताया था, इस इंटरवल को अगर हमें कन्वर्ट करना है इस फॉर्म में तो हम क्या कर सकते हैं, आराम से लिख सकते हैं आर माइनस, अब जो भी ब्रैकेट यहाँ क्लोज होता था उसे हम कर देते थे रिवर्स, दैट मीन्स क्लोज है तो हम क्या लिखेंगे यहाँ, open with the same value, right. और यहाँ पे क्लोज है तो यहाँ पे भी हम क्या करेंगे, open with the same value. तो कैन you see क्या वैल्यू आई है, minus three comma three, right. और यहाँ क्या ऑप्शन है, माइनस कॉमा थ्री से लेके वन के बीच में, तो क्या वो सही है, नहीं, this is the true answer. तो तभी हमारा जो ऑप्शन बी है वो हो जाएगा यहाँ पे correct answer according to the question, that means not true. Done, clear. चलो तो आंसर हमने कर लिया है सॉल्व। अब this is only for your understanding कि अगर क्वेश्चन में कभी इस तरह की चीज़ें आ जाए फिर आप क्या करोगे, ठीक है। तो इन दोनों को भी जान लेना ज़रूरी है, है ना। तो चलो देखते हैं, ए इंटरसेक्शन बी निकालना है, उसकी वैल्यू आ रही है इतनी, ये हमें चेक करना है कि ट्रू है या नहीं। तो ए इंटरसेक्शन बी देखो अब क्या हो जाएगा यहाँ, तो ए इंटरसेक्शन बी की का मतलब क्या होता है, दोनों का इंटरसेक्शन। तो ये देखो ए और यहाँ पे बी है अपना, तो दोनों का इंटरसेक्शन क्या होगा, दैट मीन्स जो भी कॉमन चीज़ें हैं तो वी कैन सी कि यही वाली कॉमन चीज़ें बस मिल रही हैं हमें। तो यहाँ पे है ओपन, ठीक है, और यहाँ पे क्या है क्लोज, तो that means minus three open पे फाइन, और ये है माइनस वन क्लोज पे, करेक्ट। तो देख सकते हो सेम वैल्यू है, तो this this was also true, correct. अब ए यूनियन बी भी चेक कर लेते हैं। ए यूनियन बी की वैल्यू आपको चेक करने की ज़रूरत नहीं है, जैसे आंसर आया you can just leave there only और सेव यू कैन टाइम, ठीक है। क्यों? बिकॉज सिर्फ यहाँ लिख दिया गया है, सिर्फ एक ही ऑप्शन करेक्ट है, तो टाइम यहाँ वेस्ट मत करना ऐसे क्वेश्चन में। But I am telling you only for your understanding, so that अगर अगले क्वेश्चन में मान लो कि डी ऑप्शन करेक्ट हुआ तो क्या करोगे, है ना, ठीक है। तो चलो देखते हैं अब ये ए यूनियन बी क्या हो जाएगा। देखो अब ए यूनियन बी का मतलब, अब यहाँ देखो आर माइनस के फॉर्म में है तो या तो डायरेक्टली आर माइनस वन वैसे वाले फॉर्म में चेक कर सकते हो, या तो पहले ये जो था आपका सिस्टम इस तरह से निकालो और फिर कन्वर्ट करो। तो ये आपने देख ही लिया है, तो चलो मैं यहाँ पे डायरेक्टली आर वाला फॉर्म बता रही हूँ। Okay, R minus one by three, अगर इसे रिप्रेजेंट करें इसका मतलब क्या हुआ, पूरे में से सिर्फ ये वाला इंटरवल माइनस होगा, कौन सा, माइनस वन क्लोज पे, तो देख सकते हो माइनस वन क्लोज पे, ओके, और कहाँ, not minus one, this is one, तो वन क्लोज पे, और कहाँ तक जा रहा है, थ्री ओपन पे, तो सही तो है। अगर हम इसका पूरा यूनियन ले तो माइनस इन्फिनिटी से कहाँ तक जा रहे हैं, देख लो, माइनस इन्फिनिटी से हम जा रहे हैं वन के ओपन पे, ठीक है, यूनियन थ्री क्लोज से लेके इन्फिनिटी तक, करेक्ट। और इसकी वैल्यू यही तो होती है, आर माइनस क्या बताया था मैंने, जहाँ पे जो इंटरवल होता है वैल्यू लास्ट करता है उसका हम जस्ट जो, अ, ये होता है ब्रैकेट होता है उसे हम चेंज कर देते हैं। तो ये ओपन था तो क्लोज कर दिया वन, एंड यहाँ क्लोज था तो हम क्या करेंगे, ओपन कर देंगे। और देखो यही तो वैल्यू है यहाँ, है ना। और ऐसे भी देखो आर माइनस वन थ्री, इसका मतलब वन पे क्लोज है, क्लोज से लेके थ्री तक ओपन, तो ऑफकोर्स ये सारी वैल्यूज हमें मिलेगी, है ना। Understood. So this was the answer for this particular question. अब चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। और ये रहा अपना प्रॉब्लम नंबर थ्री, देख सकते हो ये भी है एमसीक्यूज, इसमें भी है अपने सिर्फ वन ऑप्शन करेक्ट। ये आया हुआ था 21 के जी मेंस में 26 अगस्त फर्स्ट शिफ्ट में, ठीक है। तो चलो इस क्वेश्चन को भी अच्छे से सॉल्व करते हैं। तो सेट से जितने भी क्वेश्चन इंक्लूडेड हैं लास्ट के पाँच छः साल में वो सब लिए गए हैं, तो अच्छे से सॉल्व करते जाओ, कॉन्फिडेंस बूस्टअप करते जाओ। तो क्या है, out of all the patients in a hospital, ठीक है, एक हॉस्पिटल की बात की गई है यहाँ पे, 89% are found to be suffering from heart ailment, ठीक है। चलो तो ये हार्ट एलिमेंट से कितने सारे थे, 89% सफर कर रहे हैं, और 98% are suffering from lungs infection. Okay fine, heart से जो है प्रॉब्लम वो 89% की है और लंग्स से 98% की। Done. If K percent of them are suffering from both the ailments then K can not belong to the set. That means यहाँ पे हमें क्या करना है, बेसिकली इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए सबसे सिंपल तरीका होता है कि आप वेन डायग्राम यूज करो, है ना। तो अगर मैं वेन डायग्राम के थ्रू इसको सॉल्व करूँ तो ज़्यादा ईजिली हो जाएगा। तो यहाँ पे अगर हार्ट समझ लो एच है, दिस इज एच, एंड ये अपना जो है दिस इज लंग्स इन्फेक्शन, तो दिस इज एल सपोज, ठीक है। तो यहाँ बोला गया है अपना कितना हो रहा है, दिस इज 89% हार्ट का, डन, और ये कितना है 98%, ठीक है। और ये जो कॉमन है वो के है, तो अगर ये कॉमन के है दैट मीन्स यहाँ से भी माइनस के करेंगे और यहाँ से भी प्लस के करेंगे, है ना, यही होगा। और ये पूरे हॉस्पिटल में पेशेंट्स हैं, तो ये अपना यूनिवर्सल सेट यू है। तो ऑफ कोर्स ये जो छूटे हुए यहाँ से होंगे लोग, उनमें से लेट अस अज्यूम एक्स जो है जिनको इन दोनों में से कोई भी बीमारी नहीं है, वैसे भी तो होंगे ना इसमें, करेक्ट, बिकॉज 100% नहीं बोला गया है, यहाँ 89% है और यहाँ 98% दैट मीन्स कुछ तो वैल्यू वैल्यूज होंगी, दैट मीन्स न, कुछ तो नंबर होंगे पेशेंट के जो कि इन दोनों से ही एकदम बचे हुए हैं, राइट right? अब हमें बतानी है के की वैल्यू कि कौन सा होगा, K can not belong to the set. अब आपको इनमें से देखना है कि सेट में काफ़ी सारी वैल्यूज़ हैं, इनमें से कौन से सेट में ये जो के है वो फिट नहीं बैठेगा। ओके, ठीक है, दैट मीन्स बेसिकली के की हमें वैल्यूज़ बतानी है। डन। तो जब ऐसे केसेस आए तो हम क्या कर सकते हैं, सबसे पहले सोचो इंटरसेक्शन वाली जो वैल्यू होगी वो ऑफ कोर्स आप बता सकते हो कि मैक्सिमम कहाँ तक जाएगी। दैट मीन्स जब भी हम इंटरसेक्शन की बात करते हैं तो इंटरसेक्शन की जो वैल्यू होती है इन दोनों में से जो मिनिमम होता है उससे एक्सीड कर ही नहीं सकता, करेक्ट। पूरे के पूरे 89% को हो सकता है कि ये वाली लंग्स वाली भी बीमारी हो, बट ऐसा नहीं हो सकता कि पूरे लंग्स वाले लोगों को हार्ट की बीमारी हो, बिकॉज लंग्स वालों का जो संख्या है या जो नंबर है वो ज़्यादा है, करेक्ट। तो हम क्या बोल सकते हैं, के की जो मैक्सिमम वैल्यू होगी that mean it must be less than equal to हम क्या बोलेंगे 89। डन। तो एक तो हमें यहाँ पे अपर लिमिट पता चल गई, करेक्ट। अब लोअर लिमिट भी चाहिए होगा तभी हम उस रेंज के बारे में बात कर सकेंगे। तो लोअर लिमिट हम कैसे निकालेंगे, हमें पता है कि अगर मैं इन दोनों का इंटरसेक्शन ले, यूनियन ले लूँ, दैट मीन्स एच यूनियन अगर एल करें तो अगर ये यू है यूनिवर्सल सेट को लिया है जहाँ पे 100% हम समझ सकते हैं कि पेशेंट है, तो मैं मान सकती हूँ दिस इज 100, करेक्ट। अगर ये 100% है तो एच यूनियन एल जो है वो उसकी वैल्यू हमेशा ही अपनी क्या होगी, लेस देन इक्वल टू 100 ही होगी, इससे ज़्यादा तो नहीं हो सकती, करेक्ट। हॉस्पिटल से बाहर के पेशेंट को तो हम नहीं यहाँ इंक्लूड कर रहे हैं, है ना। तो इसकी value less than equal to 100 होगी। अब यहाँ से we all know the formula of this कि ये क्या होता है, number of H plus number of L minus number of H intersection L, correct. अब ये क्या हो जाएगी value less than equal to 100, है ना। अब इसको सॉल्व कर लो, नंबर ऑफ एच क्या है यहाँ 89, ठीक है, प्लस नंबर ऑफ एल क्या है यहाँ 98, ठीक है, माइनस ये क्या है value nothing but K, let us assume यहाँ पे गिवन ही है ऑलरेडी, माइनस हंड्रेड हो जाएगा। तो अब यहाँ से अगर मुझे के की वैल्यू निकालनी है तो बताओ मुझे क्या आ जाएगी, ग्रेटर देन इक्वल टू 89 प्लस 98 कितना आ जा रहा है देख लो, 187 माइनस ये हो गया 100, करेक्ट। तो basically K is greater than equal to कितनी वैल्यू आ रही है 87। दैट मीन्स देख लो क्या हमारे पास रिजल्ट चल के आ गया है, K की जो वैल्यू है greater than equal to 87 and less than equal to 89 आ रही है, राइट। ये वैल्यू है, इसी रेंज में लाई करना चाहिए K, राइट। अब देखो कि कौन से सेट में इसकी वैल्यू नहीं है इंक्लूडेड, 87 से 89 के बीच में, तो इसको चेक करते हैं। यहाँ देखो 87 89 है, दैट मीन्स ये तो इंक्लूड हो रहा है। फिर अगर इसके बारे में देखें तो 88 है, दैट मीन्स उसके बीच में लाई कर रहा है, ये भी हो सकता है।
बट यहाँ पे चलते हैं, यहाँ पे भी 87 है, that means ये भी इंक्लूडेड है। अब यहाँ में अगर देखें इस क्वेश्चन में, ये जो ऑप्शन डी है अपने पास, यहाँ 79 है, 81 है, 83 है, 85 है। That means इनमें से कोई भी ऐसा एक एलिमेंट नहीं है जो कि इस इंटरवल में लाई कर रहा है। That means क्या मतलब समझ में आया कि यही एक ऑप्शन है जिसमें अपनी के की वैल्यू लाई नहीं करेगी। So this D option is your correct answer. Clear, done था ना सिंपल सा। तो चलो अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। और ये रहा अपना प्रॉब्लम नंबर 4, ये भी है एमसीक्यूज जिसमें कि एक ही ऑप्शन आपके करेक्ट होंगे और ये आया हुआ था 21 के 17 मार्च के फर्स्ट शिफ्ट में, ठीक है। तो जेईई मेंस, जेईई एडवांस और सारे ही कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए आप एकदम रेडी हो जाओ, सारे क्वेश्चन को सॉल्व करते जाओ, राइट। तो काफ़ी क्वेश्चन कर लिया है, थोड़ा ट्रिकी टाइप का, आप देखो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, ओके, और आया हुआ भी है, राइट। तो चलो देखते हैं इसमें क्या है। In a school there are 3 types of games to be played. Okay, कितने गेम्स हैं? 3 टाइप्स ऑफ गेम्स हैं। Done. Some of the students play 2 types of games. अच्छा, कुछ है जो कि 2 टाइप्स ऑफ गेम प्ले करते हैं, done, but none play all the 3 games. क्या मतलब हुआ? उस स्कूल में जितने भी बच्चे हैं उनमें से ऐसा कोई नहीं है, जैसे 3 गेम वहाँ पे प्ले किए जाते हैं, ठीक है, 3 गेम्स होते हैं उस स्कूल में। अब कुछ बच्चे हैं जो कि दो-दो गेम्स प्ले करते हैं साथ में, बट ऐसा कोई भी नहीं है जो सारे के सारे तीनों गेम में पार्टिसिपेंट हो। ओके, गॉट द आइडिया, ठीक है। That means हम अगर तीनों के इंटरसेक्शन की बात करें तो हमारे पास नहीं होना चाहिए। ओके, ठीक है। Now which Venn diagram can justify the above statement. तो देखो सबसे पहले वेन डायग्राम को समझो। यहाँ पे वो अपना रेक्टेंगल नहीं गिवन है, क्वेश्चन में एज इट इज गिवन है, तो इसलिए हमें ये समझना पड़ेगा कि स्कूल जो होगा वो होगा इसका आपका यूनिवर्सल सेट, ठीक है। तो बस अब देखते हैं, बस सेट के बारे में बात करते हैं। तो एज वी कैन सी कि हर जगह तीन तीन डब्बे हैं हमारे पास, that means वो बता रहा है कि एक डब्बा एक गेम के लिए, दूसरा डब्बा दूसरे गेम के लिए और तीसरा डब्बा है तीसरे गेम के लिए, ठीक है। और क्या हमने समझा है अभी स्टेटमेंट पढ़ के कि तीनों का intersection is not possible, done. तो अब हम ये चेक करेंगे सारे वेन डायग्राम में कि क्या तीनों का इंटरसेक्शन वहां पे आ रहा है। तो देखते हैं, यहाँ देखो, अगर यहाँ हम बात करें तो इसके अंदर वो सारे बच्चे हैं जो कि ये वाला गेम भी खेलते हो, ये वाला गेम भी खेलते हो और साथ ही साथ ये वाला गेम भी खेलते हो। That means क्या आ रहा है, इन तीनों का इंटरसेक्शन यहाँ पॉसिबल है, बट ये तो हमारा स्टेटमेंट कह ही नहीं रहा है। चलो आगे चलते हैं। यहाँ क्या है, यहाँ भी आप देख सकते हो ये जो छुटकू सा पार्ट है ये बता रहा है कि सारे ही गेम का इंटरसेक्शन है। That means this is also not possible. Now let us come to this. Again you can see कि this portion is saying that this is the intersection of all these three games. That means ये भी included नहीं होगा अपने ऑप्शन में। तो देख लो ऑप्शन क्या है, सबसे पहला ही ऑप्शन बोल रहा है नन ऑफ दीज। तो the answer is here option A जो कि है none of these. Correct, understood, clear. चलो अब चलते हैं अगले प्रॉब्लम पे।
और ये रहा अपना क्वेश्चन नंबर 5, देख सकते हो ये भी है अपना एमसीक्यूज, और जहाँ एक ही ऑप्शन करेक्ट है, ये आया हुआ है 2020 में थर्ड सितंबर फर्स्ट शिफ्ट में, ठीक है। तो चलो इसको करते हैं सॉल्व और देखते हैं कि कैसे अच्छे से इजीली तरीके से आप इसको सॉल्व कर सकते हो। A equals to m belongs to R है, that means correct, you all know real numbers. Both the roots of, अच्छा रूट्स की बात करी है किसकी, ये है अपना equation x square minus m plus one x plus m plus four equals to zero are real. Very simple isn't it. जब रूट्स रियल होते हैं, बचपन से पढ़ते आए हो, क्या मतलब होता है, correct, b square minus four a c, that means discriminant की वैल्यू होना चाहिए ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो। तो वहां से हम m की यहाँ पे वैल्यूज बता सकते हैं, है ना। और फिर हमें क्या चाहिए, यहाँ गलती से भी x की वैल्यू मत निकालने लग जाना। Basically we have to solve for m because a के अंदर वो सारी वैल्यूज हैं जो m को बिलोंग करता है r के साथ और साथ ही साथ इस इक्वेशन को करता है सेटिस्फाई। डन, चलो ये हमने निकाल लिया। एंड b की वैल्यू तो ऑलरेडी गिवन है, then which of the following is not true. That means हमें यहाँ पे भी एक और क्वेश्चन आपने किया था जहाँ a minus b a then A intersection B, B minus A and A union B निकालना था, तो वही करना है। तो चलो हम निकालते हैं, यहाँ सॉल्व करते हैं। सबसे पहले रूट्स रियल होंगे, इसका मतलब रूट्स रियल होने के लिए, ठीक है, कंडीशन क्या है अपने पास, b square minus four a c all know should be greater than equal to zero, that means basically d should be greater than equal to zero, जो कि अपना डिस्क्रिमिनेंट है, है ना। अब यहाँ से b का मतलब क्या हो गया, दिस होल थिंग माइनस के साथ, तो ये माइनस का स्क्वायर तो प्लस ही होता है, तो that means we can write m plus one का whole square minus four, okay, a क्या है यहाँ वन, ठीक है, इंटू सी क्या है, ये पूरी की पूरी वैल्यू m plus four, done, ठीक है, should be greater than equal to zero. तो बेसिकली आपको यहाँ इनइक्वालिटी सॉल्व करनी है। तो आप देख रहे हो ना कि जब भी सेट्स के प्रॉब्लम्स होते हैं तो वहाँ इनइक्वालिटी का कॉन्सेप्ट आता ही आता है, ओके, कहीं ना कहीं से, और इंटरवल का, तो इनको एकदम ध्यान से अच्छे से समझना है। So from here what we can write, इसको ब्रेक कर दो, m square plus one plus two m and here minus four m then minus sixteen greater than equal to आ गया zero. So from here what we have got, m square और यहाँ क्या हो गया माइनस टू एम और यहाँ हो गया माइनस फिफ्टीन, है ना, ठीक है, greater than equal to zero. अब देखो माइनस फिफ्टीन है माइनस टू है, दैट मीन्स क्या ब्रेक कर सकते हैं, minus five and plus three, isn't it, वही होगा। सो फ्रॉम हियर, अब तो इतने समझदार तो हो ही गए हो कि कैसे ब्रेक करना है, इसे सोचो कि मल्टीप्लाई करना होगा उस फॉर्म में और यहाँ उन दोनों का एडिशन होना चाहिए, है ना। तो अगर मैं यहाँ पे इसे लिख दूँ इस तरह से कि यहाँ माइनस फाइव लिखा इंटू एम प्लस थ्री लिखा ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, राइट। इसी को रिप्रेजेंट कर रहा है, फैक्टराइज कर दिया मैंने बस यहाँ, है ना। आप चेक भी कर लो वापस अगर आपको डाउट लग रहा है तो।
डन। तो ये आपने, आपने ऑलरेडी इस तरह से क्वेश्चन सॉल्व किए हुए हैं, तो ये आपको पता है फैक्टराइज करना। अब ये अगर ग्रेटर देन इक्वल टू 0 है, देख सकते हो this product with this, that means P into Q की value greater than equal to 0 कब होगी, दो कंडीशन में, कब, जबकि पहला भी और दूसरा भी दोनों ही पॉजिटिव हो, या तो फिर पहला भी नेगेटिव और दूसरा भी नेगेटिव, इजंट इट, दो केसेस बन रहे हैं। तो पहले केस में क्या समझ में आया हमें कि केस 1 हमें बता रहा है कि m minus five should be greater than equal to क्या है 0, एंड उसके साथ ही साथ m प्लस 3 भी होना चाहिए ग्रेटर देन इक्वल टू 0। सॉल्व कर लो जल्दी से इसे। ये बता रहा है m greater than equal to 5 and ये बता रहा है m greater than equal to minus three. Now tell me कि जब ऐसे कंडीशंस आते हैं तो हमें क्या करना चाहिए। देख सकते हो दोनों का कॉमन क्या होगा, बस कुछ ज़्यादा ड्रॉ करने की भी ज़रूरत नहीं है। सिंपल समझो कि जब ग्रेटर देन इक्वल टू की हम बात कर रहे हैं that means बड़ी वैल्यू लेनी है, ओके, तो बड़ी लेनी है तो सबसे ज़्यादा ही बड़ी वाली ले लो। तो इन दोनों में से जो सबसे ज़्यादा बड़ी वैल्यू होगी आपको आंख बंद करके उसे ले लेना होता है, ठीक है। अगर कंफ्यूजन है तो नंबर लाइन ड्रॉ कर लो एक बार के लिए बस ये, उसके बाद से आपको अंडरस्टैंड करना है। तो यहाँ पे क्या बताया जा रहा है, इसको इंक्लूड करते हुए इस साइड, इसको क्या बताया जा रहा है कि इसको इंक्लूड करते हुए इस साइड क्या कॉमन आया, ऑफ कोर्स दिस, राइट। तो हमेशा हमें क्या करना होता है, जब ग्रेटर देन वाली वैल्यू आती है तो सबसे जो बड़ी है उन दोनों में से उसे लेना होता है। So from here what we have got, m is greater than equal to 5। Done, चलो इसे बोल्ड कर लिया। अब केस 2 हमें क्या बता रहा था, जब दोनों ही नेगेटिव होगी value, that means m minus five less than equal to हो गया 0 एंड उसके साथ ही साथ m plus three less than equal to हो गया अपना 0, करेक्ट। अब देखो यहाँ से m less than equal to 5 and यहाँ से m less than equal to हो गया माइनस थ्री। अब जब लेस की बात करते हैं तो क्या करेंगे, दोनों में से जो सबसे छोटी वैल्यू है, जब छोटे की बात करते हैं तो सबसे छोटों को ले लो, बड़े की बात करते हैं तो सबसे बड़े को ले लो, ओके, ये है इसका आइडिया। तो जब छोटे को लेंगे तो क्या हो जाएगा, ऐसे भी नंबर लाइन में देख लो एक बार के लिए, बस इससे भी मैं दिखा रही हूँ, नेक्स्ट टाइम से नहीं दिखाऊंगी। तो माइनस थ्री से छोटी वैल्यू से इंक्लूड करता हुआ इस साइड, डन। 5 से ही हाथ में मीन्स इसे इंक्लूड करता हुआ इस साइड, क्या कॉमन आया, ऑफ कोर्स दिस वन, है ना। तो ये वाली आंसर हो गई। यहाँ से तुम्हारे पास क्या वैल्यू आई, m less than equal to minus three, done. तो अपने पास बेसिकली अगर इन दोनों केस को आप इंक्लूड करो तो क्या समझ में आया है, यहाँ से समझ में आया कि अपने पास ए में जो वैल्यूज़ हैं वो क्या-क्या है, इसके अंदर है m बिलोंग करता हुआ कहाँ से कहाँ, हम ले सकते हैं माइनस इन्फिनिटी से कहाँ तक, माइनस थ्री तक, ठीक है। इंक्लूड करना है तो दैट मीन्स क्लोज इंटरवल ले लो, यूनियन अब कहाँ से लेंगे हम, ग्रेटर देन इक्वल टू 5 है तो 5 को इंक्लूड करता हुआ टिल इन्फिनिटी, है ना, ये वैल्यू आ रही है। डन, क्लियर है। चलो अब थोड़ा सा इरेज करते हैं इसे और फिर हम यहाँ पे इसे सॉल्व करते हैं। तो अब अगर इसे मुझे नंबर लाइन में दिखाना है, ठीक है, why I am showing it on number line, because A और बी के बीच का रिलेशन देखना है। तो ए में क्या क्या वैल्यूज है, कौन कौन सी वैल्यूज है यहाँ, माइनस थ्री, चलो इंक्लूड कर लो। देन यहाँ पे है 5, तो चलो somewhere it is here. B में क्या क्या है, इसमें भी माइनस थ्री एंड फाइव ही है, ठीक है, तो अच्छी बात है और कुछ करना नहीं है। अब माइनस इन्फिनिटी से माइनस थ्री तक हम जा रहे हैं इंक्लूड करते हुए, तो ये वाली वैल्यू हो गई, और यहाँ से बोला जा रहा है 5 को इंक्लूड करते हुए इस साइड चलना है। डन। अब बी के बारे में अगर हम बात कर रहे हैं तो बी में क्या है, माइनस थ्री पे इंक्लूड कर लो, ठीक है, डन कर लिया इंक्लूड। अब उसके साथ टिल 5 पे जा रहे हैं with open, okay, you can see ये है अपना बी, राइट, और ये था अपना ए, ठीक है, तो इसलिए मैंने यहाँ पर रिप्रेजेंट कर दिया है इस तरीके से, ठीक है। अब देखो सबसे पहले हम क्या कर लेते हैं, ए यूनियन बी निकाल लेते हैं, ठीक है, क्योंकि जो जो इजी है मैंने बताया था पहले उसको सॉल्व कर लेना चाहिए। A union B that means आप देख ही सकते हो भाई बिल्कुल सही है, सारे के सारे रियल नंबर होंगे, तो ये तो ट्रू है, हमें चाहिए not true वाला ऑप्शन। डन, तो ये नहीं इंक्लूड होगा। ए इंटरसेक्शन बी भी देख लेते हैं, अगर ए इंटरसेक्शन हमने बी किया तो देख सकते हो सिर्फ ये वाले पे हमें कॉमन मिल रही है वैल्यू सिर्फ माइनस थ्री, तो that means ये वाली भी आंसर एकदम करेक्ट है, करेक्ट। चलो इसको भी छोड़ दो। अब चलते हैं, देख सकते हो ये वाला ऑप्शन थोड़ा ज़्यादा ईजी है, तो पहले हम बी माइनस ए चेक कर लेंगे। डन, तो बी माइनस ए चेक करो, बी में से हमने ए को माइनस कर लिया, जब हम बी में से ए को माइनस करेंगे इसका मतलब सिर्फ ये माइनस थ्री वाली वैल्यू हटेगी, तो क्या बचेगी, यहाँ से हम बोल सकते हैं कि बी माइनस ए में वैल्यू आ जाएगी माइनस थ्री और ओपन पे, और ये फाइव पे ओपन रहेगा बस। और ये तो देखो वही ऑप्शन है, that means this is also correct. तो कौन सा ऑप्शन अपना रॉन्ग हुआ, ए। तो चलो अब करते हैं ए माइनस बी, इसको भी निकाल के चेक कर लेते हैं, इसमें क्या आ जाएगी वैल्यू। ए में से हमने बी को माइनस करना है, करेक्ट। तो ए में से अगर बी को माइनस किया तो देखो that means अगर इस इंटरवल की बात करें तो माइनस इन्फिनिटी से कहाँ तक जाएंगे, माइनस थ्री तक, ठीक है। अब किसको हमने इंक्लूड नहीं करना होगा, ये जो डॉट यहाँ पे लिया था माइनस थ्री पे, इसे हमें एलिमिनेट करना होगा, that means यहाँ क्या हो जाएगा, ओपन इंटरवल, करेक्ट, ठीक है। यूनियन, आप देखो यहाँ पे अगर हमने इसको माइनस किया है बी को तो ये तो ऑलरेडी इस पे ओपन था, that means 5 will be included और not, yes it will be included, correct, because हमने 5 को तो माइनस ही नहीं किया। ये था आपका सिर्फ माइनस थ्री से ओपन 5 तक, 5 के जस्ट पहले तक की वैल्यू, तो उसको हमने डिस्कार्ड किया है, तो 5 से तो इंक्लूड होगी वैल्यू, राइट। तो 5 to infinity. Now just check the option, but यहाँ देखो ये ऑप्शन तो करेक्ट है, but here you can see कि 5 पे क्या है अपना ओपन, बट यहाँ हमने क्या निकाला है, क्लोज इंटरवल, तो इतना सा डिफरेंस है और देख सकते हो ये ऑप्शन आपका हो गया इनकरेक्ट। सो ये वाला ऑप्शन जो है option A will be your here the right answer.
डन, क्लियर, अंडरस्टूड। तो चलो अब चलते हैं अगले प्रॉब्लम पे। और ये रहा अपना प्रॉब्लम नंबर 6, देख सकते हो ये भी है एमसीक्यूज जिसमें एक ही ऑप्शन आपका करेक्ट है, आया हुआ है जी मेंस में, कब? 2020 में फोर्थ सितंबर फर्स्ट शिफ्ट में, ठीक है। चलो क्वेश्चन को देखते हैं। A survey shows that 63% of the people in a city read newspaper A, okay, whereas 76% read newspaper B, ठीक है, डन, ए बी है, समझ सकते हो, वेन डायग्राम बनाना है, okay. If X percent of the people read both the newspaper then the possible value of X can be. बहुत सिंपल, ऐसा क्वेश्चन आपने देखा था ना, किया है हमने। तो बेसिकली हमें क्या करना है, अब एकदम शॉर्ट ट्रिक बताती हूँ, वो कॉन्सेप्ट समझ चुके हो आप लास्ट वाले क्वेश्चन में। तो ये अगर ए है, ये अगर बी है, डन, तो यहाँ पे होगा 63, ठीक है, यहाँ पे हो गया अपना एक्स और यहाँ पे हो गया अपना 76, है ना, करेक्ट। दैट मीन्स बेसिकली यहाँ पे माइनस एक्स करते हैं और यहाँ माइनस एक्स करते हैं, ठीक है। अब ये पूरे के पूरे परसेंटेज की बात की है, दैट मीन्स ये अपना 100 है, करेक्ट। यूनियन हमने इस तरह से लेना है, ये जो अपना यूनिवर्सल सेट है। अब यहाँ पे भी कोई वैल्यू लेटेस्ट अज्यूम यहाँ वाई ले लेते हैं, वाई भी होगा, करेक्ट। तो अब जो हम बात कर रहे हैं x की, मैक्सिमम वैल्यू x की कितनी होगी, सिंपल समझ लो इन दोनों में से सबसे छोटी वैल्यू है, तो x की जो मैक्सिमम वैल्यू होगी तो हम कैसे लिखेंगे, इसे लिखेंगे less than equal to, correct. तो लेस देन इक्वल टू हो गया 63। तो इनमें से जो भी मिनिमम वैल्यू है उसको आप समझ लो कि इसका अपर लिमिट है, तभी होगा वो कॉमन। अब ग्रेटर देन इक्वल टू क्या होगा, सिंपल सा फंडा है भाई, इन दोनों को ऐड करो, सब्ट्रैक्ट कर दो 100, दैट्स ऑल। दैट मीन्स जो भी यूनिवर्सल सेट है उसको इन दोनों के एडिशन में सब्ट्रैक्ट कर देना है, correct. Got the idea? That means basically क्या हो गया ये 63 प्लस 76, ठीक है, मैं पूरा प्रॉपर लिख देती हूँ सो that कभी भूलो नहीं, माइनस हंड्रेड, बस इतना ही करना है। तो अब क्या वैल्यू आ गई है, ग्रेटर देन इक्वल टू, इसको सॉल्व कर लो, करेक्ट, इतनी ही वैल्यू आ रही है। So from here x is greater than equal to 39 and less than equal to 63। That means अपना जो इंटरवल है वो 39 से लेके 63 के बीच में होना चाहिए, including both the boundary values. तो चलो अब देखते हैं 29 क्या होगा, नहीं है ना, करेक्ट। तो क्या बोला गया है, पॉसिबल वैल्यूज ऑफ एक्स, यहाँ पे नॉट ट्रू वाला मत समझ लेना, ओके। तो 29 नहीं हो सकता, ठीक है। उसके बाद 55 बिल्कुल हो सकता है, you can see yes 55 can be the answer because 37 इससे लाई नहीं कर रहा है इस इंटरवल में, 65 भी इससे बाहर चला जा रहा है, that means B is your correct answer. Done, understood था ना, बहुत ही सिंपल सा, राइट। तो चलो अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। और ये देखो क्वेश्चन नंबर 7, ये भी देख सकते हो कि ये भी है एमसीक्यूज, तो यहाँ ये आया हुआ है जेईई मेंस के 2020 के फोर्थ सितंबर सेकंड शिफ्ट में, राइट। तो क्वेश्चन को एकदम ध्यान से देखना और ऐसे सिंबल को I am sure आपने अच्छे से समझा हुआ है ऑलरेडी कॉन्सेप्ट्स एड ऑन में, राइट। तो देखो क्या है, let U I equals to one to fifty X I, मतलब समझ ही गए हो, यस। इसका मतलब है जो ये कैपिटल यू लिखा रहता है एकदम बड़े तरीके से, यहाँ इसका मतलब होता है कि वी आर टेकिंग यूनियन, किसका, X I, that means X one union X two union X three union till X fifty, correct, यही मतलब है ना। तो चलो एक बारी मैं यहाँ लिख दे रही हूँ, यू आई इक्वल्स टू इस तरह से लिखा जाता है फिफ्टी, एंड यहाँ एक्स आई अगर हमने लिखा है तो basically this is X one union, this is not I, this is union, then X two union X three, so on till union हम किसका लेते हैं, एक्स यहाँ पे है फिफ्टी, करेक्ट, यही है, ओके। तो इसमें हमारे पास ये सब वैल्यूज हैं, करेक्ट। तो बेसिकली जो हमारे पास ये मिल रहा है वो है क्या, एक सेट है जिसके अंदर ये सारे जो यूनियन का एलिमेंट्स है वो होगा, है ना, done. And this is actually equal to U I equals to one से लेके कहाँ तक, एन तक, Y I, that means this is nothing but Y one union Y two union Y three so on कहाँ तक, टिल वाई एन। एन हमें पता नहीं है तो इसलिए हम नहीं लिख सकते क्या वैल्यू होगी, डन। इसके अंदर भी आएंगे एलिमेंट सारे अपने। And this both are actually equal to एक कोई सेट टी है जिसके अंदर जो एलिमेंट्स हैं वो ये भी इक्वल, ये भी इक्वल, ये भी इक्वल है, ठीक है, डन। ये मतलब समझ में आ गया। अब देखो, where X I contains ten elements, that means each X I जो है, that means एक्स वन में भी टेन एलिमेंट है, एक्स टू में भी टेन एलिमेंट है, ऐसे करके एक्स फिफ्टी में भी अपने कितने एलिमेंट है, ten element. Done, correct, got the idea, ठीक है। And <clears throat> each Y I contains five element, similarly Y one में फाइव है, वाई टू में फाइव है, इसमें भी फाइव है, वाई एन में भी फाइव एलिमेंट्स हैं, ठीक है। Now if each element of the set T, अब टी के जो जो भी एलिमेंट हैं यहाँ पे, ठीक है, वो कैसा है, of exactly twenty of set X I's and exactly six of set Y I's. That means let us assume कि अगर मैं number of elements in T की बात करूँ तो let us assume this is nothing but, कुछ भी assume कर लो, let us assume मैं यहाँ पे मान ले रही हूँ x, ठीक है। तो यहाँ पे क्या बोला जा रहा है अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, देखो यहाँ पे आपको n की वैल्यू बतानी है इस वाले n की, डन। अब यहाँ जो ये x हमने अज्यूम किया है वो क्या है, number of element in T, clear, understood. That means अगर t इक्वल है इसके और ये इक्वल है इसके, that means number of element जितने भी t में होंगे that must be equal to number of element in this set.
जो कि आ रहा है इस वाले एक्स आई से। गॉट द आइडिया, राइट? और यहाँ पे अपने नंबर ऑफ एलिमेंट्स कितने हो सकते हैं मैक्सिमम? यू कैन सी कि टेन टेन सब में है। अगर इन सब का हमने यूनियन किया, लेट अस अज्यूम यहाँ पे कोई भी एक दूसरे का सबसेट नहीं है, तो इस केस में टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट्स कितने हो जाएंगे? Perfect, we can write it here as अपने टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट्स जो होंगे वो फिफ्टी इंटू टेन हो जाएंगे, है ना। और ये किसके बराबर होगा? Number of elements in this particular T set, और वो कितने हैं अपने, हमने माना हुआ है एक्स, और ये किसके बराबर होगा? ट्वेंटी के, समझ रहे हो, of X I. That means twenty element of X I के बराबर हो रहा है एक्स। दैट मीन्स हम यहाँ क्या लिख सकते हैं, twenty into X will be equal to fifty into ten. Done, number हमने इक्वेट किया। So from here what is the value of X, देख लो, ये आ गया आपका ट्वेंटी फाइव। तो यहाँ से एक्स की वैल्यू आ गई है ट्वेंटी फाइव, करेक्ट। तो that means total number of element जो है एक्स टी में वो कितने हो गए हैं, twenty five. Got the idea, समझ रहे हो अब बात? यहाँ पे क्या बोला गया है कि each element of set T is an element of exactly twenty of set X I. That means एक एक एलिमेंट जो है उसमें ट्वेंटी ऑफ एक्स आई के हैं, ओके, और उसी तरह से सिक्स ऑफ वाई आई के हैं। दैट मीन्स जो सिक्स ऑफ वाई आई के हैं, अगर वहां से मैं लिखना चाहूँ तो क्या समझ में आएगा, six into X should be equals to what. यहाँ पे अपने पास वाई एन में पांच पांच एलिमेंट है और टिल कहाँ तक हम जा रहे हैं, एन तक। दैट मीन्स एन इंटू फाइव हो जाएगी value. Clear clear. So from here basically n की जो वैल्यू होगी वो कितनी हो जाएगी, सिक्स एक्स अपॉन फाइव, और सिक्स एक्स की जगह वैल्यू रख दो twenty five upon five. So basically what we have got, this is five times, so thirty. So what is the answer, जो अपने पास एन की वैल्यू आ गई है वो आ गई है थर्टी। तो देख लो कौन सा ऑप्शन है। So option B is your correct answer in this case. Clear, समझ में आ रही है बात, करेक्ट। तो चलो अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अब ये रहा अपना प्रॉब्लम नंबर एट, ये भी देख सकते हो एमसीक्यूज है जो कि एक ही ऑप्शन बता रहा है करेक्ट है। ये भी आया हुआ है ट्वेंटी ट्वेंटी के जी मेंस में फिफ्थ सितंबर फर्स्ट शिफ्ट में। तो चलो क्वेश्चन देखें। ऐसे क्वेश्चन आप देख रहे हो ना रिपीट किए जा रहे हैं काफी बार, तो एकदम ध्यान से समझना। A survey shows that 73% of the persons working in an office like coffee, whereas 65% like tea. If X denotes the percentage of them who like both coffee and tea, then X cannot be. बहुत ही सिंपल है, तो जल्दी जल्दी से सॉल्व करके मुझे आंसर लिख के बताओ। ओके, क्या करेंगे, आपको ट्रिक भी पता है, आप एकदम फटाफट से वन डायग्राम के थ्रू आप विद इन फ्यू सेकेंड्स बता सकते हो। तो ये अगर टी है, ये कॉफ़ी है, तो टी में कितने हैं, पहले कॉफ़ी लिखा हुआ था, चलो कोई बात नहीं, चलो पहले कॉफ़ी ही लिख देते हैं, कोई कॉन्सेप्ट को यहाँ पे हम चेंज नहीं करने वाले। तो ये कॉफ़ी है, ये टी है, ठीक है। कॉफ़ी में कितने हैं भाई, सेवेंटी थ्री, यहाँ कितने हैं अपने 65, डन। अब यहाँ क्या है, x यहाँ पे है। आपको मेनली बताना है कि x की वैल्यू किसके बराबर नहीं हो सकती है, तो रेंज निकाल लो, जो भी वैल्यू उस रेंज से बाहर होगी that will be the answer, isn't it very simple. तो x की वैल्यू कितनी हो सकती है, लेस देन इक्वल टू, आराम से जो मिनिमम है वो लिख देंगे, तो दिस इज 65, करेक्ट। अब यहाँ से ग्रेटर देन इक्वल टू क्या हो जाता है, जो भी यहाँ x की परसेंटेज की बात की है तो टोटल 100 है, दोनों को ऐड करो, that mean 73 plus 65 minus कर दो 100, that will be the answer. तो x की वैल्यू ग्रेटर देन इक्वल टू कितनी आ रही है देख लो, 138 माइनस 100 करेंगे तो of course this will be 38। So यहाँ से greater than equal to 38 less than equal to 65। So 38 से 65 के बीच में होनी चाहिए वैल्यू x की। देख लो कौन सा ऑप्शन है, ये ऑप्शन इंक्लूडेड है, ये ऑप्शन भी अंदर में ही है, 38 भी है, but only 36 is not here, so this is the correct option. Got the idea? ये टिक करने का मतलब समझ लेना, मत समझ लेना कि ये ऑप्शंस हैं। Option D is your correct answer because यही है जो इस इंटरवल से बाहर लाई कर रहा है, करेक्ट। तो था ना बहुत ही सिंपल, ऐसे क्वेश्चन तो I am sure आप देखोगे और तुम खुश हो जाओगे और तुरंत से सॉल्व कर दोगे। ओके, तो चलो अब देखिए अगला क्वेश्चन। और ये देखो बच्चों, ये हम आ चुके हैं अपने प्रॉब्लम नंबर 9 पे, जो कि है एमसीक्यूज 1। That means यहाँ पे भी सिर्फ एक ही ऑप्शन है जो कि है करेक्ट। आया हुआ था जेईई मेंस में 2020 में 9 जैन सेकंड शिफ्ट में। ओके, तो चलो इस क्वेश्चन को देख सकते हैं क्या है यहाँ, आप देख सकते हो ये हमने स्टार्टिंग में ऐसे क्वेश्चन सॉल्व किए थे तो फिर से आया है। That means ऐसे क्वेश्चन एक्चुअली बहुत इंपॉर्टेंट है, तो एकदम ध्यान से करना। और जो शॉर्टकट बताया हुआ है मैंने लीनियर इनइक्वालिटीज़ वाले में, that means inequalities को जो सॉल्व कर रहे थे उस टाइम, तो उन सबको एकदम ध्यान रखना सो that आपका टाइम सेव हो जाए। ओके, क्या है यहाँ, a equals to x belongs to R है और यहाँ mod x less than 2, fine, एक सिंपल सा इनइक्वालिटी है, सॉल्व करना है। And then b equals to x belongs to R, mod of x minus 2 greater than equal to 3, दोनों को सॉल्व करो। एंड then जब देन बोल के छोड़ दिया जाए ऑप्शन के साथ तो क्या मतलब है, जो भी ट्रू है उसे आपको क्लिक करना है। ओके, अंडरस्टूड। तो चलो सबसे पहले ए निकालते हैं। ए में I can write now directly, है ना, क्योंकि आपको भी पता है कैसे लिखना है। एक्स बिलोंग्स टू हम क्या लिख सकते हैं, लेस देन वाला टर्म है ऑफ कोर्स माइनस टू से टू के बीच में। डन, इतनी बातें थी, राइट, है ना। आपको पता ही है बिलोंग्स टू आर लिखने की जरूरत ही नहीं होती है, बिकॉज जब भी कुछ नहीं लिखा जाता है तो by default it is real number, है ना। डन। चलो अब चलते हैं बी में। बी में भी हम डायरेक्टली लिख सकते हैं एक्स बिलोंग्स टू क्या कर सकते हैं, देखो ग्रेटर देन इक्वल टू, यहाँ x minus a greater than equal to R वाला फॉर्म ले लो, क्या होता था, yes greater than equal to है तो माइनस इन्फिनिटी से स्टार्ट करेंगे। देन यहाँ होता था a minus r, tell me क्या हो जाएगा, two minus three of course minus one with close bracket union. अब यहाँ क्या होगा, a plus r, two plus three कितना होता है, five with close bracket infinity. Done, इतनी ही बातें इसके अंदर है। अब क्या चाहिए हमें भाई, सबका रिलेशन, तो ऐसे क्वेश्चन तो सॉल्व किए हुए हो ऑलरेडी, तो चलो जल्दी से हमें सॉल्व करना है। तो सबसे पहले क्या बताया था, ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए it is always advisable and better also कि हम नंबर लाइन बना लें। क्या क्या पॉइंट्स हैं भाई? माइनस टू नेगेटिव में माइनस टू सबसे छोटू दिख रहा है, फिर माइनस वन, फिर क्या है यहाँ टू है, चलो टू लिख दिया, फिर वहाँ पे है फाइव तो फाइव भी लिख दिया, डन। और कोई भी चीज़ें नहीं है यहाँ, डन। अब देखो माइनस टू से टू ओपन के साथ, तो माइनस टू पे ओपन कर दो, टू पे ओपन कर दो, बीच में लाइन जोड़ दो, हो गया ये। तो ये है ए, यहाँ लिख लेते हैं। अब बी की वैल्यू माइनस इन्फिनिटी से माइनस वन पे क्लोज, तो क्लोज मतलब एक डार्क सा डॉट दे दो और इस साइड, फिर वहाँ पे है फाइव को भी डॉट करना है डार्क से और इस साइड, है ना, इतनी बातें हैं। अब क्या करना है हमें, ए माइनस बी पहले चेक करते हैं। ए माइनस बी क्या हो जाएगा, टेल मी डायरेक्टली, डायरेक्टली एकदम बता देना फटाफट से। अब तो आपको पता ही है कि कैसे सॉल्व किया जाता है ऐसे क्वेश्चन को। तो ए माइनस बी जो है, हम ए में से माइनस बी करें तो इसकी तो बात ही नहीं है, बस यहाँ तक की बात है। तो जैसे ही डॉट डिलीट होगा यहाँ से तो ओपन पे हो जाएगा, कहाँ, माइनस वन पे, है ना। तो माइनस वन पे ओपन, टू पे ऑलरेडी ओपन था, करेक्ट, ओके। यहाँ देखो क्या है, क्लोज ब्रैकेट, तो that means this is not correct. A option अपना यहाँ से एलिमिनेट हो गया, मतलब वो नहीं क्लिक कर सकते। अब बी देखते हैं, उसमें क्या है, ए इंटरसेक्शन बी, चलो चेक करें। A intersection B that means ये वाला पार्ट कॉमन दिख रहा है, यहाँ क्लोज दिखेगा तो चलो क्लोज कहाँ पे है, माइनस वन पे, और यहाँ क्या है, ओपन माइनस टू पे, तो माइनस टू पे ओपन और वन माइनस वन पे क्लोज। बट यहाँ देखो, यहाँ पे फिर ओपन कर दिया, तो ये भी ट्रू नहीं है। चलते हैं तीसरे पे, तो तीसरा क्या है भाई, A union B. A union B check करो, सबका यूनियन, इसका मतलब क्या दिख रहा है, माइनस इन्फिनिटी से लेके कहाँ तक, यहाँ ओपन है तो टू पे ओपन हो गया, एंड then union five पे क्लोज है तो फाइव से इन्फिनिटी। बट यहाँ किस फॉर्म में लिखा है, आर माइनस के फॉर्म में, तो हम आर के फॉर्म में कैसे लिख सकते हैं, आर माइनस क्या बताया था, जहाँ पे ओपन होता है वहाँ हम क्लोज कर देते हैं, तो फिर क्लोज हो जाएगा टू, और यहाँ क्लोज है तो हम कर देंगे ओपन, राइट, ये होनी चाहिए वैल्यू। बट यहाँ क्या है, देखो दोनों ही ओपन में है, मतलब ये भी ट्रू नहीं है, तो ऑफकोर्स डी ही होगा आपका करेक्ट आंसर। तो you can just click on this like this also, एक ऑप्शन आपका चेक करने की जरूरत है भी नहीं, ओके, अगर आप श्योर हो सारे आंसर को लेके तो ठीक है। तो इसलिए जब भी क्वेश्चन सॉल्व करो तो बिल्कुल एकदम कॉन्फिडेंस के साथ करो, सो दैट टाइम सेव होता जाएगा आपका, okay. But as I am teaching you, तो चलो मैं यहाँ पे इसको भी दिखा देती हूँ क्या वैल्यू आ रही है, ठीक है। चलो बी माइनस ए क्या हो जाएगा, देखो बी में से हमने ए को माइनस किया तो ऑफकोर्स माइनस इन्फिनिटी से लेंगे ही, तो माइनस इन्फिनिटी से कहाँ तक, देखो ए को हमने माइनस किया है तो यहाँ से ओपन माइनस किया है तो क्लोज तो रह ही जाएगा, कहाँ पे, माइनस टू पे, तो माइनस टू पे क्लोज हो गया। यूनियन, अब क्या करना है हमें, यहाँ पे क्या लेना होगा, देखो हमने बी माइनस ए किया था, that means और तो कुछ मतलब नहीं, यहाँ से डायरेक्टली एज इट इज लिख दो, तो फाइव से लेके क्या हो गया है इन्फिनिटी तक, है ना। अब इसको हमें लिखना होगा आर के फॉर्म में, तो हम क्या लिख सकते हैं, आर माइनस यहाँ पे क्या है क्लोज, तो क्या करेंगे ओपन, माइनस टू पे यहाँ क्लोज है तो यहाँ पे भी करेंगे ओपन। देखो क्या ऑप्शन है, So this one is the actually correct answer. देख सकते हो हर जगह जो जो हमने आंसर निकाला कहीं पे मैच नहीं किया, बट दे ये वाला जो आंसर है ये बिल्कुल परफेक्ट मैच है। So D is the correct option for this particular question, right. तो चलो चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। और ये रहा अपना क्वेश्चन नंबर 10, देख सकते हो ये भी है एमसीक्यूज 1, दैट में से एक ही ऑप्शन है जो कि है करेक्ट। आया था अपना जेईई मेन के 2020 में 7 जैन सेकंड शिफ्ट में। ओके, तो चलो देखो इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व किया जाए। Let A B C and D be four non empty sets, मतलब कुछ ना कुछ उसमें है, ठीक है, done. The contrapositive statement, okay ध्यान देना ये नया वर्ड आया है आपके लिए, अगर नहीं पढ़े हो पहले तो। Of if A is a subset of B and B is a subset of D, then A is a subset of C is what? कुछ नहीं समझ में आया? कोई बात नहीं, देखो अभी ध्यान से क्या बोला गया है। ए बी सी डी जो है सारे एक सेट है, नॉन एम्प्टी सेट, मतलब कुछ ना कुछ उसमें है, राइट, मतलब फाई नहीं है कोई भी सेट। ओके, अब आपको बताना है कॉन्ट्रा पॉजिटिव स्टेटमेंट, इसका मतलब क्या होता है, जस्ट एग्जाम्पल से समझो। अगर अपने पास है इफ एक्स देन वाई, ठीक है, अगर मैं ऐसा लिख रही हूँ एक statement if x then Y, तो इसका जो है कॉन्ट्रा पॉजिटिव स्टेटमेंट क्या होता है, इसका हो जाता है जस्ट उल्टा, समझ रहे हो। दैट मीन्स जो हमने स्टेटमेंट दिया है उससे, और दैट मीन यहाँ हमेशा दो वेरिएबल होते हैं, एक की वजह से दूसरा हमने अगर इस तरह से लिखा है तो अब इसका कॉन्ट्रा पॉजिटिव स्टेटमेंट जो है वो आपको बताता है कि दूसरा भी गलत होगा और पहला भी गलत होगा उल्टे में। दैट मीन्स देन यहाँ हम क्या लिख सकते हैं, if not Y then not X. Got the idea? यहाँ क्या था, पहले एक्स था फिर वाई था, अब यहाँ क्या हो गया है, पहले वाई फिर एक्स। यहाँ क्या था, पहले एक्स था वाई था, और यहाँ नहीं है नहीं है, समझ रहे हो। दैट मीन्स एक तो पहले उल्टा करो, दोनों जगह नो लगा दो, करेक्ट। बस इतना ही समझना है आपको कॉन्ट्रापॉजिटिव स्टेटमेंट को। ओके, तो यहाँ पे अब देखो क्या बोला गया है, if A is a subset of B and B is a subset of D, then this, that means पहले हम किसको लिखेंगे, इसे। तो क्या करना होगा, इफ ए, अब बताओ नॉट लगाना है, नॉट, तो हम क्या करेंगे यहाँ पे सबसेट में आपको पता ही है not a subset of C लिख सकते हैं इस तरह से। देन हमें क्या लिखना होगा इन दोनों स्टेटमेंट को, तो क्या करेंगे यहाँ पे भी A is not a subset of B और बीच में आया था एंड, तो इसलिए हमें लिखना होगा और, क्योंकि हम सेट की बात कर रहे हैं तो उल्टा कैसा हो जाता है, एंड बनता है और, और बनता है एंड, क्लियर। एंड साथ में क्या था, B is a subset of D, तो B is also not a subset of D, यही होगा इसका कॉन्ट्रापॉजिटिव स्टेटमेंट।
Clear, understood. अब देख लो मैच करके कौन सा स्टेटमेंट है, तो ए इज अ सबसेट, पहले सबसेट वाला तो होगा नहीं, यहाँ पे भी देख सकते हो नॉट नहीं है, that means C is the correct answer. देखो सेम टू सेम स्टेटमेंट है, if A is not a subset of C then A is not a subset of B और B is not a subset of D. Clear, understood. तो बस लॉजिक पे था बेस ये क्वेश्चन। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन, और ये रहा अपना क्वेश्चन नंबर 11। देख सकते हो यहाँ पे भी एमसीक्यूज 1, that means एक ऑप्शन है करेक्ट, जेईई मेंस में आया हुआ है 19 मई 2019 के 9 अप्रैल सेकंड शिफ्ट में। ओके, तो चलो देखते हैं क्वेश्चन को पहले रीड करके। तो समझ में ही आ रहा है ऐसे ऐसे परसेंटेज इतना बड़ा सा क्वेश्चन है, या तो प्रोबेबिलिटी का होता है, नहीं तो फिर मेनली सेट से होता है। चलो देखते हैं। Two newspaper A and B are published in a city, ठीक है। It is known that 25% of the city population reads A and 20% reads B. समझ रहे हो, ठीक है, ओके, इतना बात समझ में आ गया। अब while 8% reads both A and B, that means intersection, हमें ये पता चल रहा है। ओके, तो क्या करना चाहिए, बेटर है कि आप वेन डायग्राम बनाते जाओ या तो फिर लिखते जाओ, ठीक है। ओके, तो चलो लिखते जाते हैं। यहाँ पे वेन डायग्राम बनाते हैं, ए एंड बी बोला गया है, ये ए है, ये बी है। अब ए में कितना था, 25% of the city population reads A, तो यहाँ पे 25 कर देते हैं, ठीक है, डन। अब ये क्या हो गया आपका, बी है आपका 20%, ठीक है, ये 20% हो गया। अब 8 है, बोथ रीड करता है, that means इसके अंदर 8 होगा, तो जब इसके अंदर हम 8 करेंगे तो ऑफकोर्स ये 8 यहाँ से भी माइनस होगा और ये 8 यहाँ से भी माइनस होगा, है ना। ये तो एकदम बेसिक लॉजिक है, आपको पता ही है वेन डायग्राम बनाना, राइट, डन। अब further 30% of those who read A but not B, ध्यान देना, who read A but not B का मतलब ये वाला हिस्सा भाई, ये वाला हिस्सा, ठीक है। कलर चेंज कर लेती हूँ so that it will be clear for you. तो that means इस वाले हिस्से की हम बात कर रहे हैं, डन। इस वाले हिस्से का कितना, 30%, ठीक है, uh, who read A but not B look into advertisement and, अच्छा एडवर्ट मतलब 30% ऑफ इनका, इसका मतलब अगर मैं ऐसे थोड़ा सा चलो इस तरह से बना देती हूँ डिवीजन, तो इन पूरे का 30%, इसका मतलब 25 माइनस 8 कर लो, कितना आ रहा है आपके पास, ये आ गया है आपके पास 17, तो 17 का 30%, सो that means हम क्या लिख सकते हैं, 30% ऑफ 17, करेक्ट। तो ये वाला जो हिस्सा है वो क्या हो गया है अपना 30% ऑफ किसका, 17 का, कितना हो जाएगा 5.1। दैट मीन्स 5.1 जो जनता है वो एडवर्टाइजमेंट चेक करती है, ठीक है। एंड 40% देखो, But not B, ठीक है, done. Now and 40% of those who read B but not A also look into advertisement. अब किसका, बी का बट नॉट ए, इसका मतलब इसको दूसरे कलर से अगर दिखाऊं तो that means we are talking about now this portion, correct. अब इसका क्या है 40%, दैट मीन्स इसके बारे में अगर मैं लिखूं तो this is 40% of what, 40% of ये जो बचा हुआ था दैट मीन्स 20 माइनस 8 टू 12 का 12, इसका मतलब ये कितना हो गया 4.8। तो 4.8 जनता जो है आउट ऑफ दिस वो क्या करती है, एडवर्टाइजमेंट में चेक करती है, ठीक है, डन। अब उसके बाद while 50% of those who read both A and B look into advertisement, इसका मतलब 40% जो है, अब यहाँ पे जो 40% की बात कर रहे हैं वो कहाँ से आएगा, not 40%, 50% of this, that means of course ये अगर 8 है उसका फोर्टी, 50% कितना हो जाएगा 4। तो हम यहाँ से क्या बोल सकते हैं कि ये जो है वो कुछ नहीं बल्कि 4 है out of this 8। Done, clear, समझ में आ रही बात? चलो फिर क्वेश्चन क्या है भाई, then what is the question, then the percentage of the population who look into advertisement is. अब पूरा परसेंटेज बताना है कि जो एडवर्टाइजमेंट चेक करती है, क्लियर, अंडरस्टूड। तो हम क्या करेंगे, देखो ये चेक करती है एडवर्टाइजमेंट, ये चेक करती है और ये तीनों का एडिशन ले लो, दैट्स ऑल, हो गया काम खत्म। इतने ही लोग देखते हैं ना एडवर्टाइजमेंट, राइट। तो तीनों में से ही हमने क्या देखा कि तीनों ही अपना एक्चुअली क्या है, mutually disjoint set, isn't it, है या नहीं है? देखो इनका इसके साथ कोई इंटरसेक्शन नहीं है, इनका इनके साथ कोई इंटरसेक्शन नहीं है, इसका मतलब तीनों का ही हमने सेपरेट निकाला है। तो देयरफॉर जो अपना रिजल्ट होगा वो क्या होना चाहिए, 5.1 प्लस 4.8 प्लस यहाँ से आ गया है 4, तो क्या हो जाएगा देख लो, आ, ये हो गया 9 और ये हो गया 13, तो 13.9 परसेंटेज जो होगी that will be the answer. Already यहाँ लिखा गया है इन द परसेंटेज, तो इसका मतलब सिर्फ 13 पॉइंट हम 9 लिख सकते हैं आंसर। क्लियर, इतना ही है आंसर। तो कौन सा ऑप्शन है? Okay, so option C is your correct answer from this particular question. Clear, done. देखते हैं अगला क्वेश्चन। और ये देखो, ये रहा अपना प्रॉब्लम नंबर 12, ये भी है एमसीक्यूज, देख सकते हो यहाँ पे भी एक ही ऑप्शन है जो करेक्ट है। आया हुआ है जेईई मेंस के 2019 में 12 अप्रैल सेकंड शिफ्ट में, ठीक है। तो क्वेश्चन को एकदम ध्यान से देखते हैं। Let A, B and C be set such that phi is not equal to intersection B and it is a subset of C. इसका क्या मतलब हुआ कि A intersection B में कुछ ना कुछ तो ज़रूर मौजूद है और वो सबसेट किसका है, C का, ठीक है। Then which of the following statements is not true. तो यहाँ पे नॉट ट्रू है, ध्यान रखना, नॉट ट्रू वाले स्टेटमेंट को हमें क्लिक करना है। डन। तो ऐसे केस में या तो वेन डायग्राम से बना लो क्वेश्चन, या तो फिर हम क्या कर सकते हैं, कोई कोई एग्जाम्पल ले सकते हैं, ठीक है। तो आज की हमें चार चार स्टेटमेंट चेक करने हैं। लेट अस अज्यूम कि मैं यहाँ पे आपको एग्जाम्पल लेके देखती हूँ। ए में ले सकते हैं, चलो 1 ले लिया, 2 ले लिया, 3 ले लिया, ठीक है, और कुछ ले लो, 7 ले लो, 8 ले लो, ठीक है।
बी इक्वल्स टू, चलो मैं ले लेती हूँ, इंटरसेक्शन लेना है तो चलो थ्री ले लेते हैं, फोर ले लेते हैं, फाइव ले लेते हैं और साथ ही साथ चलो सेवन एट भी ले लेते हैं, ठीक है, डन। अब सी की वैल्यू मैं ले लेती हूँ, let us assume क्या होना चाहिए, सबसेट होना चाहिए ए इंटरसेक्शन बी उसका। तो सबसे पहले तो देख लो यहाँ से कि ए इंटरसेक्शन बी क्या आ रहा है। ए इंटरसेक्शन बी आ जा रहा है हमारे पास सिर्फ और सिर्फ थ्री सेवन एट आ रहा है, करेक्ट। तो थ्री सेवन एट आ रहा है, डन। अब सी की वैल्यू हमारे पास क्या है, तो थ्री सेवन एट तो हमें रखना ही है, बाकी कुछ भी हो सकता है, ठीक है, डन। तो चलो मैं बाकी लेटेस्ट अज्यूम एक टेन भी इसके अंदर रख लेती हूँ, ओके। अब क्या बोला जा रहा है, अब यहाँ पे बोला जा रहा है कि अगर अपना ए माइनस सी अगर हम करते हैं, ठीक है, ध्यान देना तो, और ठीक है, ए माइनस सी अगर हम करते हैं तो क्या आ जा रहा है, देखो ए माइनस सी अगर करेंगे तो हम वन कॉमा टू आ रहा है, ठीक है, ओके। अब this is a subset of B, अच्छा ये अगर सबसेट है बी का तो चलो यहाँ तो नहीं आया, तो एक काम करते हैं ये वन टू ना लेके हम लोग सी के अंदर भी वन टू ले लेते हैं, ठीक है। अगर सी के अंदर भी वन टू ले लिया हमने तो इसका मतलब यहाँ से क्या आ गया अब अपने पास ए में, ए में क्या क्या वैल्यू आई, वन टू थ्री सेवन एट कुछ भी नहीं, that means five आ गई वैल्यू, है ना। अब ए माइनस सी के अंदर फाइव आ गया है, फाइन। अब ये बोला जा रहा है सबसेट है बी का, तो भाई करेक्ट ही है, ये तो बोला ही गया है। Then A will be a subset of B, यहाँ पे ये बोला जा रहा है कि क्या इस कंडीशन में ए सबसेट है बी का, ये सही होना चाहिए तभी ये ट्रू होगा। तो देख लो आप, ए क्या सबसेट है बी का, नहीं, राइट, जबकि ए माइनस सी तो है सबसेट बी का, but A is not a subset of B, isn't it? तो हम A is not a subset of B, that means ये स्टेटमेंट जो है यही होगा आपका answer, because this is not true, और एक ही ऑप्शन है, that means directly हम इसे क्लिक करके बता सकते हैं आंसर, राइट। चलो दूसरा भी चेक कर लिया जाए, ए माइनस बी निकालना है तो चलो ए माइनस बी अगर हम यहाँ निकालें तो क्या आएगा, ए में से माइनस बी किया तो क्या क्या जा रहा है, थ्री जा रहा है, सेवन एट जा रहा है, that means सिर्फ वन कॉमा टू आ रहा है, डन। अब ए माइनस बी है सबसेट सी का, तो ऑफकोर्स हाँ है भाई सबसेट सी का, तो इससे बोला जा रहा है कि ए जो है वो सबसेट है सी का। ऑफकोर्स हमें दिख रहा है कि वन टू थ्री सेवन एट सारे ही हैं इसमें, that means ये स्टेटमेंट एकदम ट्रू है, करेक्ट। गॉट the idea और not? Yes. And then चलो चेक करते हैं इसको, सी यूनियन ए, तो सी यूनियन अगर हमने ए करा, ठीक है, सी यूनियन ए किया तो that means क्या क्या आ जाएगा, one two three seven eight ten, that means C आ जाएगा, ठीक है, ओके, सी आ गया यहाँ से हमारे पास, इसकी वैल्यू हमारे पास मिल गई है सी। अब सी यूनियन बी किया हमने, सी यूनियन बी करेंगे तो क्या क्या आ जाएगा, three four five seven eight, that means इसमें हमारे पास इसके साथ साथ एक और वैल्यू आएगी फाइव, ठीक है। अब दोनों का इंटरसेक्शन तो ऑफ कोर्स क्या मिलेगा हमें, सी ही मिलेगा ना। ऐसे भी देख लो, इसको अगर आप डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ लगा दो तब भी ये हो जाएगा आपका सही कि सी के बराबर ही आ रहा है, करेक्ट। तो हमारे पास आ गई value, this is also true statement. अब देखो B intersection C is not equal to 5, of course B intersection C जो है कभी भी 5 के बराबर नहीं होगा। वाई? बिकॉज सी के अंदर ए इंटरसेक्शन बी है, राइट। तो ये तो स्टेटमेंट ट्रू है ही। तो कौन सा आंसर हो गया? Option A is your correct answer. Done, clear. चलो अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। और ये देखो, ये रहा अपना प्रॉब्लम नंबर 13, ये भी है एमसीक्यूज 1, इसका मतलब एक ऑप्शन आपका करेक्ट है और आया हुआ है जेईई मेंस के 2019 के टेंथ जैन फर्स्ट शिफ्ट में, ठीक है। तो देखो एकदम ध्यान से हर एक क्वेश्चन देखना है, ऐसा नहीं कि पहला क्वेश्चन देख लिया वीडियो का, लास्ट क्वेश्चन देख लिया सारे आ गए, ऐसा नहीं है। हर एक क्वेश्चन को अगर चाहते हो कि आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स एकदम आपके मन के हिसाब से एकदम अच्छे जाएं, सारे क्वेश्चन आप कर पाओ, तो सारे क्वेश्चन को देख के सॉल्व करना इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। ओके, मैं इतना बता सकती हूँ कि अगर ये सारे क्वेश्चन आप हमारे साथ साथ जुड़ के अगर खुद से सॉल्व कर लो तो आपको कोई नहीं हरा सकता, राइट। तो सारे क्वेश्चन आपको सेल्फ स्टडी तो करनी ही पड़ेगी। ओके, तो we are here to help you but you have to study, right. तो चलो देखते हैं आगे बढ़ते हुए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। क्या है क्वेश्चन में? In a class of 140 students, class में कितने स्टूडेंट है भाई? 140। नंबर्ड 1 टू 40। अच्छा, हर एक स्टूडेंट का नाम जो है ना नंबरिंग ऐसे कर दी गई है जैसे रोल नंबर होता है 1 से लेके 140 तक, ठीक है, done. All even numbered students opted mathematics course. अच्छा, इसका मतलब मैथ्स के अंदर ऐसे क्वेश्चन जब बड़े होते हैं ना तो ट्राई करो कि साथ में शॉर्ट कुछ लिखते जाओ, सो that याद रहेगा कि क्या क्या पढ़ा था हमने इसमें। तो मैथ्स में क्या है, सारे आपके जो है even number students opted mathematics, that means even number वाले, 2 वाले, 4 वाले, ऐसे, that means 2 and type के जितने भी स्टूडेंट है ना रोल नंबर वाले, वो आ गए हैं मैथ्स में, ठीक है। Those whose number is divisible by 3 opted physics. अच्छा, फिजिक्स के लिए कौन से थर्ड नंबर वाले, तो पी के लिए चलो मैं मान लेती हूँ थ्री एन टाइप के लोग हैं। ओके डन, टाइप के मतलब बच्चे हैं भाई जिनका रोल नंबर इस तरह से है, done. And those whose number is divisible by 5 opted chemistry. Okay, तो केमिस्ट्री में कैसे हैं फाइव एन, ठीक है, डन। ओके चलो आगे बढ़ते हैं। Then the number of students who did not opt for any of 3 courses. ध्यान रखो क्या करना होगा ऐसे क्वेश्चंस में, जब did not opt वाला टर्म आ गया for any of the 3 courses, so it is always अच्छा है कि क्या करें हम, the students who opted for any of 3 courses, तो क्या हो जाता था, यूनियन करते थे, है ना। दैट मीन्स बेसिकली हम क्या करेंगे यहाँ पे number of M union P union C निकाल लेंगे और फिर यू में से दैट मीन्स 140 स्टूडेंट में से वो नंबर माइनस कर देंगे, that will be your answer. Got the idea, right? तो बस यही करना है। तो बेसिकली इसका फॉर्मूला आपको पता ही है, है ना, उस फॉर्मूले में बिठाना है और लिखनी है वैल्यूज, राइट।
तो अब बेसिक मुद्दा क्या है कि हम कैसे number of M, number of P, number of C निकालेंगे, राइट। तो चलो निकालते हैं, इस क्वेश्चन की शुरुआत करते हैं। तो नंबर ऑफ एम मतलब क्या हो गया, सारी इवन नंबर स्टूडेंट, है ना। तो कितना हो जाएगा टोटल, अपने पास 140 है, तो ऑफकोर्स 140 बाय हम क्या लिखेंगे 2, तो ये हो गया 70। ये तो निकाल लिया हमने। नंबर ऑफ Physics वाले स्टूडेंट कितने होंगे बताओ मुझे, ले लिया मैंने greatest integer function. Do you remember पढ़ा था ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन कहीं? क्या होता है, जितनी भी हम वैल्यूज लेते हैं, अगर 1.2 लिया, 1.3 लिया, that means वो क्या करता है, हाईएस्ट इंटीजर वैल्यू ले लेता है, तो उसकी वैल्यू 1 हो जाती है, राइट। तो आपको पता ही कि नंबर मतलब आधा स्टूडेंट तो नहीं बोल सकती ना मैं, बिकॉज 140 बाई 3 करोगे तो ऑफकोर्स ये डेसिमल में वैल्यू आएगी। इसका मतलब ये तो नहीं है ना कि भाई 2.5 बच्चे या 3.5 बच्चे ऐसे बच्चे पढ़ेंगे Physics, राइट। हमें लेना होगा हमेशा इंटीजर वैल्यू, तो इसलिए मैंने यहाँ पे ग्रेटेस्ट इंटीजर लगा दिया है, ठीक है, राइट। इसको बहुत तरीके से कर सकते हैं, बट ये आपका टाइम सेव करेगा, इसलिए मैंने आपको ये वाला कॉन्सेप्ट बताया। So this is the trick to take the values like this. Done. क्या करेंगे, 140 बाई 3 करेंगे, कितना हो जाएगा टेल मी, ये हो जाएगा 4 एंड then यहाँ पे हम लिख सकते हैं 6, 46 पॉइंट समथिंग आएगा, तो हमें क्या लिखना होगा आंसर, सिर्फ 46 लिख सकते हैं, करेक्ट। तो इतने ही बच्चे जो हैं ऑड नंबर्ड वाले वो होंगे आपके Physics के अंदर, ठीक है, डन। अब चलते हैं Chemistry के पास। तो Chemistry में कितने बच्चे आएंगे भाई बोलो, 140 बाय हमें 5 करना होगा, ये तो अगर इंटीजर नहीं भी लोगे तब भी बराबर ही आएगा। तो दिस इज व्हाट 1 और यहाँ से 8, सो 18 हो गए ना, नहीं 2, 28 हो जाएंगे, है ना, करेक्ट। चलो तो 28 बच्चे आ गए। अब ये मत बोल देना कि सारे डिसजॉइंट हैं, क्यों? बिकॉज जो अपना 10 है रोल नंबर जिस बच्चे का, वो तो भाई Physics भी पढ़े, Chemistry भी पढ़ेगा और Maths भी पढ़ेगा, करेक्ट होगा या नहीं? जो अपना बच्चा जो कि 30 रोल नंबर वाला है वो तो Maths भी पढ़ रहा है, Physics भी पढ़ रहा है, साथ ही साथ Chemistry भी पढ़ रहा है। गॉट द आइडिया? मैं बस एक दो एग्जाम्पल लेके आपको बता रही हूँ so that you can understand कि कॉमन वाली वैल्यूज भी आएंगी यहाँ, तो उसको हमें एलिमिनेट करना होगा। एज वी नो कि इसकी जो वैल्यूज हम लिखते हैं, ये वाला जो यूनियन वाला हम टर्म लिखेंगे उसमें क्या होता है result, this is always you all know number of M plus number of P plus number of C लिखते थे, माइनस हम नंबर ऑफ क्या करते थे M intersection P, then minus of P intersection C, then minus number of C intersection M, और साथ में प्लस कर देते थे number of M intersection P intersection C। Got it? यही होता था ना, तो इसलिए हमें इन सब की वैल्यूज निकालनी होगी, करेक्ट। अब मुझे बताओ इन सब की वैल्यूज़ कैसे निकालोगे? तो देखो बहुत ही सिंपल है। अगर मुझे number of P intersection C निकालना है तो शॉर्ट ट्रिक लगाते हुए 140 डिवाइडेड बाई क्या करना होगा मुझे, P एंड C का कॉम्बिनेशन। इसका मतलब यहाँ पे P और C का मतलब है Physics and Chemistry, सो 5 इंटू 3 दैट मीन्स 15 से होना चाहिए डिविजिबल, करेक्ट। तो लिख दिया यहाँ पे 15। कितने बच्चे आएंगे जल्दी से बता दो। फिर नंबर ऑफ हम यहाँ पे सिमिलरली क्या करेंगे, M इंटरसेक्शन P, ठीक है, ओके। तो M इंटरसेक्शन P किया हमने तो वो क्या हो जाएगा, टेल मी। M एंड P का कॉम्बिनेशन 2 इंटू 3 कितना होता है, 6, so this will be nothing but 140 upon 6, ठीक है, डन। सो ये हो जाएगा आंसर यहाँ। फिर नंबर ऑफ हम क्या करेंगे यहाँ पे देखो, फिर हमें चाहिए क्या, C इंटरसेक्शन M, तो M इंटरसेक्शन C लिखो या कुछ भी लिखो, बात बराबर है। तो this will be what, 140 divide by M and C का मल्टीप्लिकेशन। सो M 2 वाला था और C 5 वाला, तो 10, so this will be divide by 10, correct. And now number of M intersection P intersection C अगर हम करेंगे तो क्या हो जाएगा, 140 डिवाइडेड बाय तीनों का मल्टीप्लिकेशन, दैट मीन्स 5 इंटू 3 हो गया आपका 15 into 2 30। So this will be here the value. निकाल लो सबकी वैल्यूज कितनी आ जाएगी देख लो। So this will be here 9, right, this will be what, tell me, ये हो जाएगा 23, करेक्ट, और ये हो जाएगी आपके पास वैल्यू 14, फिर यहाँ पे वैल्यू कितनी आ जाएगी, ये हो जाएगी 4, करेक्ट, यही हो गया आंसर, है ना। तो सबकी वैल्यूज हमने निकाल ली, अब तो बस यहाँ पुट करना है, तो निकाल लो value. Number of M that means 70 plus हम क्या कर रहे हैं 46 प्लस 28, M intersection P क्या निकाला था 23, तो माइनस 23 किया, माइनस P इंटरसेक्शन C क्या हुआ था 9, माइनस क्या करना है C intersection M that is 14, plus कर रहे हैं हम 4, निकाल लो वैल्यू कितनी आ रही है। So this value is equal to 102, correct. तो अगर ये वैल्यू 102 आई है तो टेल मी जो हमें रिक्वायर्ड आंसर चाहिए, that means the student who did not opt for any of the three courses क्या हो जाएगा, क्या बताया था, the answer will be here U minus, that means इसका होगा अपना complement, so U minus this whole term that is 102। अब यहाँ यू क्या है, of course this is nothing but that means this is number of U, not U only. तो नंबर ऑफ यू क्या है 140 स्टूडेंट, सो 140 माइनस 102 हो जाएगा and that is nothing but 38। So the answer is here 38। कौन सा ऑप्शन है, so option D is your correct answer. Clear, understood? था ना बहुत ही सिंपल सा अच्छा सा क्वेश्चन, राइट। सिंपल नहीं, अगर ट्रिकी है ध्यान से आप देखोगे तो, अदरवाइज अगर आप ऐसे ढूंढते चले जाओगे कि भाई इसका इंटरसेक्शन निकालना है, फिर इसका इंटरसेक्शन, फिर इसका इंटरसेक्शन, तो वो बहुत लेंदी प्रोसेस हो जाएगा। तो ऐसे केसेस में हमेशा हमेशा ये लॉजिक लगाना चाहिए सो दैट हमारा टाइम सेव हो सके, ठीक है। तो चलो अब चलते हैं अगले क्वेश्चन पे।